हालो बच्चों कैसे हो सब देखो आज में लाया हूं सर्फेस केमिस्ट्रेट ठीक है ने तो देखो मैंने प्यारे बच्चों आपको क्या कर पढ़ा दिया मैंने आपको चार चेप्टर फिनिस कर दिये हैं कि मैं आपको और प्लादिया अब मेरे पास में थ्री चेप्टर्स बचे हैं प्रम टू के एक प्लाराव में आपको आज स्टार्ट कर रहा हूं नहा चेप्टर सर्फिस केमिस्ट्रेट इसको यह वीडियो में खेतम करूंगा और प्लावगा मैं आपको फिर इसके बाद डी और उसके बाद चलेंगे हम और सारे चीज़ सारे चैप्टर्स खत्म करने के बाद में फिर मैं आपको इंपर्टन फाइव यर्स बैक कोश्चन सोल पर आवा बोड गे और फिर मैं आपको कुछ मॉडल पेपर्स भी एक दो सैट तो तीन सैट आपको सोल करा हूँगा तो मैं प्यारा से चैनल है एक आप उसको सेयर कर लो लाइक करो सब्सक्राइब करो चैनल को ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलते रहे हैं ठीक है नहीं और रात के बज़रे हैं बारे और मैं आपको बना रहा हूँँ सर्फिस के मिस्टिव वीडियो ठीक है नहीं तो देखो मेर समरपड़ है सारा वो बच्चों के लिए है तो बच्चों सो उम्मीद करूंगा मैं कि मुझे कॉपरेट करें और हमारे चैनल को जाय से जादा सब्सक्राइब करें और अच्छे तरह से इस्टिटी करें ठीक है तो देखो सर्फेस केमिश्ट्री यह चैप्टर का नाम है है यह जाए लगा लें सफेस केमिश्ट्री ठीक है वैसे बात करें यह हम इस चैप्टर की तो यह हमारे चैप्टर फाइब है यह चैप्टर फाइब है फर्स्ट पाट का के बाजोद एपनंघे देखो क्या है है सर्फेस केमिश्ट्री में हम सुर्फेस केमिश्ट्री में हम कि कुछ अइसे प्रोसास पढ़ते हैं अब स्धी सुप्स्चेंस की स्विष् सर्फेस पर होते हैं सबजह माते है जैसे कि एक बहुती famous process है जो शर्षेस पर होता है उसके नाम है add direction add direction ठीक है add direction आपने absorption के नाम तो बहुत बार सुना होगा absorption ठीक है absorption absorption का मतलब तो जाए प्याएँ कोई चीज दूसरी चीज के अंदर सा ले जाएए उसक ना अब्सर्ब करने ना और यह निया वालड है यह हमारा एड्जॉप्शन अगर हम दोनों को कंपेर करें तो यह प्रोसेस अलग-अलग तरह किसे करियाउट होते हैं यह एक बल्क प्रोसेस है क्या है बल्क प्रोसेस प्रोसेस अलगो होते क्या है सर्फेस प्रोसेस है क्या सर्फेस प्रोसेस मतलब किसी सर्फेस प्रोसेस की सर्फियस पर यह किरी आ ओठे Minis अलग और यह difference है कि यह डिफ्रेंस से तो रोम है कि अगर हम इसकी प्रॉपर डेफिनिशन की बात करें तो यह क्या चीज होती है अध्युक्त कि मेरे पास में एक सब्स्टेंस है यह वाला ठीक है और यहां पर मैंने कोई सब्स्टेंस दूसरा लिया इस तरह से जैसे कोई गैस ले लिए मैंने गैस के मॉलिकुल्स है यहां पर मैंने किस सॉलिड मैटरियल ले लिया कोई अगर यह गैस इस सॉलिड की सर्फेस पर जाकर बैठ गई जैसे आप घोले की प्रिट पर जाकर बैठ जाते हो कुदक कर समझे माइए ऐसे कोई गैस है हमारी और वह सॉलिड की सर्फेस पर जाकर कुदक कर बैठ गई जैसे आप घोले की कबर पर बैठ जाते हो कुदक कर ऐसे कोई गैस है तो सॉलिड की सर्फेस पर जाकर बैठ गई तो यह process क्या हुआ जी बताओ, bulk process हुआ है, surface process हुआ, सोचके बताओ, तब यह surface process हुआ, क्या हुआ है, surface process, बस इसी को कहते है, adsorption होना, यानि एक substance, दूसरी substance की surface पर जाकर बैठ जाएगा, तो इसको क्या कहते है, हम adsorption कहते है, बासन में गई, और बात करें हैं हम absorption की, तो इ सब्स्टेंस पढ़ा है मेरे पास की, को सब्स्टेंस यह है, दूसरा, यह A मालो, इसको B मालो, अगर यह substance अंदर चला गया, यह नहीं मैटर लेकर अंदर गुश गया, जैसे आप कमरे के अंदर गुश जाते हो, समया गया, धर्वाजा है, उसके अंदर गुश गे कमरे के ऐसे को सब्स्टेंस आया, उसके खड़की खोली, और वो सब्स्टेंस के अंदर गुश गया, तो सब्स्टेंस के अंदर गुश गया, यह बल्ग प्रोसेस है, तो इस चैप्टर में हम अब्दर्शन के बारे में कोड डिटेल नहीं पढ़ने वाले, सिर्फ एक प्यारी सी पादलेंगे सिकी, एक सब्सक्राइब प्रोसेस इन विच वन सब्सक्राइन सब्सक्राइब गएश Question के बारे में हम पूरा डिटेल पढ़ते हैं, पूरा डिटेल पढ़ते हैं, पड़न क्या होता है, इसके Definition क्या होती है, एक डिचिक स्ब्सक्राइब स्वनआगे से यह prac करना इसका mechanism क्या है कि यहता है इसके इसको एक करने कोंचा होते हैं वह स्वाइनी चीज़ें करेंगे इस चप्टर के इंदर तो मेरे प्यारे बच्चों की बात करें हम क्या बहुत सकते इसकी प्रॉपर डेफिनिशन यह बहेंगी इसकी एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें क्या होता है वर्ण सब्सक्राइब्स वर्ण सब्सक्राइब्स इस डिपोजिटेड डिपोजिटेड वर्ण सब्सक्राइब्स इस डिपोजिटेड ओन दा सर्फेस ऑफ अधर सब्सक्राइब्स सर्फेस ऑफ अधर सब्सक्राइब्स अधर सब्सक्राइब्स कुछ प जाकर क्या हो गुले की कवर पर जाकर आप बैठ जाते हैं तो उसको कहते हैं हम अब कुछwood किसी को है तक पर आगे सबके ठीक है अब दरह समझे ध्यां से इस एड्जर्शन से रिलेटेड हमारे पास में कुछ और ठर्म्स भी होते हैं इसको बोलते हम एक बोलते एड्जर्वेट क्या है जी एड्जर्वेट तो यह ट्रम्स आपको सीख रहे हैं राइट कैसे वेट क्या होता है एक इस सारी चीज शीथ चीखने आपको एड्जर्वेट क्या है बहुतिए सिम्पल जो सबस्के डे वो रहा है और इसे क्या लोग एक युछ यह लगा है हो रही है किसको क्या बोलोगे आप एड्जर्बेट का होगे मतलब एस सबस्टेंस एस सबस्टेंस विच है एगट एड़ जो एड़्जर्ब्ड हुआ है उसको कहते हैं एड्जर्बेट कहते हैं जैसे हापर गय से है चिपएन लिड़ी जाकर तिसको भूला गया अग्णां में गया? और इससे रिलेटिल एक टरम सवर एड़ुर्मेंट क्या चीड है? यह यह अड़ुर्मेंट हुआ जिसकी सर्फेस पर एड़ॉसन हुआ हुआ है मतला एसस्टेंस at the surface of which absorption takes place जिसकी surface पर absorption हुआ है उसको कहते है adsorbate, क्या कहते है, adsorbate कहते है it's called adsorbate यहां तो को problem किसी को स्वाइब शस्रॉट सब्सक्राइब को अजय को सब्सक्राइब कि ईक्राइब शॉल्ड की सभ्सक्राइब वो एड़र्वेट है जिसकी सर्फेस पर एड़र्वेट हो रहा है वो एड़र्वेट है अच्छा कौन को इसे commonly used एड़र्वेंट है जिनके बारे में हमें knowledge होनी चाहिए तो दो तीन अग्जाम पर याइद करलो जैसे चार कौन? चारकॉल एड़्जर्मेंट होता है यह बॉन चारकॉल एनिमल चारकॉल बुड चारकॉल वगरा होते हैं यह सिलीका जेल क्या सिलीका जेल राइट ट्रांजिशन मेटल्स कुईसी ट्रांजिशन मेटल्स ठीक है एलुमिना जेल एलुमिना जेल एलुमिना जेल यह सब के सब क्या है हमारे commonly used absorbents हैं बहुत अच्छे quality के absorbents होते हैं चार कॉल सिलिका जेल ट्रांशन मेटल्स जिसे आयरन है को वाल्ट है निकल है पैलेडियम है ऐलुमिना जेल यह सब अच्छे quality के क्या होते यह सब्सक्राइब करना को कि प्रावन हाथ थै किसी को तो एब्जोर्वेट एब्जोर्वेट अजब्ध तीनों का link एक दूसरे से बडाद इसको है अच्छा हमने आपको एब्जोर्व्प्शन तो बताय लिया कि एब्जोर्प्शन क्या होता है absorption क्या है बल्क प्रोसेस है क्या होता इसमें एक सब्सक्राइब जो होता है गोज इंसाइड गोज इंसाइड गोज इंसाइड कि अंदर जा जाए जैसे को आपने दिकार गदी होती है कोटन होती है अप कोटन को पानी में डालो पाली को अंदर सोख लेगी ठीए के शीक नहीं आप किसी गद्णी पाली में डालो पाली को ने इंदर आपके गर्मी अपसी ने निकलता आप कॉटन प्लोस पेंथे हो इप सबस्ता होता है वह कोटन हुआ उशको क्या कर लेती है अंदर सो्ख लेती हैускी क्या होता है इस कि दू स़िटेंग के पड़ा है और जब्संग किया होता है सलस्टेंग भया बहारी के लिए शपग गया अंदर नहीं जा रहा वह एडन है फिर दुछ ले अछी पर ओके जर्षन क्या है D 없습니다 होता है यह फियर खूरस अधॊरस्ण एफ संदर ऑता है जब सड़क्षण जबस होते हैं क्या होते हैं साइमल्टेनियसली उते हैं एक साथ होते हैं टेक्स प्लेस जब absosm और absosm एक सार्च होते हैं simultaneously होते हैं तब उसको कहते हैं absorption हो रहा है क्या हो रहा है absorption हो रहा है ética टेक्स प्लेस कुछ प्रालम किसी को समझ रहा है तक जब एड़ और एब दोने एक साथ होंगे तब उसको बलेंगे जोर्फसन हो गया क्या हुए जोर्फसन हो गया अच्छा अब मेरे प्यारे बच्चे सुनो अब मैं आपको एड़्फसन के कुछ common phenomena बताऊँगा इन common examples बताऊँगा जो आपने सायद देखी भी हो लेकिन आपको पता ना हो कि यह एड़्फसन हो रहा है थोड़ा सा समझाए इसको कुछ एड़्फसन की कुछ common examples बताऊँगा एड़्फसन के बताऊँगा कि यहां से देखो रिए यहां पर मैं एक क्या ons कि लिए है पानी ठीक है और पानी में डालदी में पिंक डाई कि पिंक क्विए कि राग Drask day हो एक सभी फैकश्र डाइशे चली गई एक ग्रेल्इंगा देशा कोूई हो बिंक डाय चली है तरह कहा है कि छलेगी अब क्या किया मेरे प्यारे बच्चों आपने इसमें चार कोल का टुक्रा ढाला डाल दिया चार क्या चार को तो स्क्रेस्ट किया आपने कि यह क्रश्क किया चार को लिए आपने और चार को आपने इस मिलकार से ढाल दिया ए सबस्कार जहां से दिखो जैसी आप चार को इसमें डालोगे कि क्या वह एक बार सूल समझ लो आप ने पाहिल यह पाणींग की डाई डाल दी सारा कलर फिंक हो गया पूरा पानी पिंक हो गया गुलावी ने क्याकि चारकॉल लिया उसको पीसा और उसमें पावडर की तरह ढाल दिया पानी में फिंक कलर तो आप ये दिखो कुछ देर बा यह क्योंगे जादू फी यह कोई जादब बाद नहीं है मेजिक नहीं है इसके पिछ एक साइंच है क्या है जैसे या आपने इस θα पने इस्ट करना के पानी में चार्कॉल डाला था क्वआ कह साब का चार्कॉल की सरफेस पर देख करें बादे हो चारकोर की सरफेस पर आप देख कहरे हो, धीरे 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 पानी के अंदर जिब पिंक कलर की डाई थी क्या थी? पिंक कलर के डाई थी, वो कुदheit कर यहँआ पर बैठ गई किसव्पेस पर? चारकोर की सरफेस पर. क्युश्य तांगे अंगे चार्क रोख्य पर शारी पिन्कॉल की टयाआ याणि इस चार्कऊल की सर्फेस पर जाकर पैठीन चिपक गई छिफुटरा विन सारा चार कोल की सर्फिस पर जाकर एड्जर्म होगी आपका पिंग करल की डाई से ुटरी नहीं रही कहां कहें सीद्या चार कोल की सर्फिस पर जाकर डिपूजिट होगे। में बहुत इस तरी से लिख सकते हो कि जब आपने डाई में डाली और उसमें थ्टा चाको recession जो था पूंख आइज आपने ये बाह्डा हो गया शाहिए एक नहुंटर transf Rebelquam adsorbed हो जाती है क्यों जाती है adsorbed हो जाती है on charcoal charcoal की surface पर adsorbed हो जाती है on surface of charcoal ठीक है इत्वा सुनाई सके है चलो second example देलो इसका second example इसका यह है की आपने दिखा होगा जो coal miners होते है क्या होता है coal miners होते है coalic खानों में जो काम करते है उनकी mouth पर gas mask लगा होता है क्या लगा होता है gas mask और उस gas mask की अंदर एक charcoal की layer लगी होती है क्या charcoal की layer राइट mask पर इस तरह से mask होता है मास्क के अंदर charcoal की layer लगी होती है अंदर यहां पर रजाइस है यह क्या करती है जब poisonous gases होती है जब coal miner coalic खान में काम करने बारा सास लेता है तो उस coal mines के अंदर जहरीली gases निकल रहे mask gas वगएरा methane वगएरा जो वो सास लेगा तो जहरीली gases जो होँगी वो चार्ट के layer पर जाकर absorb हो जाएंगी फिर वो body के अंदर नहीं पहुच पाएगी जह populations gases है format जाकर यह एąż्जर्व होब जाती है और बागी जो gases होती है मार्स gas याए जहरीली gases free होती है और हमें कोई लुक्सान नहीं होता है ठीक है नहीं इसका एक्जाम्पल इस तरह से ले सकते हैं पोज्ञेस गैसिज जो होती है पोज्ञेस गैसिज जो होती है इन कॉल माइंस ओमाइंस गैस अदर्ट नचल बैच तर्ट वां कोई माइंस य्लिया टॉ वां कैन माइंस यू ले लुटिछिन जय गर्टिई यू फे एन जसमाज ग्यू कोई माइंस यू झार्ट आ हो जो होती है एक्ट अ गैस मास्क यूजड बाई कोल माइनर्स कोल माइनर्स का इस फिनोमेना हो रहा है यहां पर फायदा और आने से हमें जैरी लिगी इस हमारी बॉडि में जाने से बच गई है रूप गई है क्योंकि गैस मास्क की अंदर जो चार कोल के लियर है उस पर जाकर एड़र्जर्ब हो होनी और हमें पोजन गेस से बचावनी इतने सब्सक्राइब और देखो कि एक दूर्जाम पर और देखो कि आपने दखाओगा की अ कि हएं जीसे हमारे कमरें बहुत Smart E đã क्स प्रकेarta मेंने। बहुत ज्यादे एखटा हो जाती है वहट ज्यादे हो ज्यादे एहर में लूकते हैं कब सकते हैं कि अगर हमें कहीं पर हुमिडियुटी कंट्रोल करने किसी रूम बगेर है वहां पर हम को कंट्रोल करने कम करने हैं को लिटी को कम कर सकते हैं। तो हमें टेक्निक अपनाते हैं किसकी कर सकते हैं। पूरते से कम नहीं कर सकते हैं। कैसे होगी ते रहा नहीं से लिएक चार कोल का तुक्लान हो गए और उसको पीस कर साजरी डिवाइड़ेट करके चारकॉल को पीस कर पाउडर बना के उसका एक कमरे के कौने में रख दोगी अब तुम कहोगे चारकॉल क्या चीरे लिए क्यों रख रहे हो तो मैंने बताता है चारकॉल एक बहुत ही अच्छी क्वालिटी का जगे जऑं पर इसा पानी की वेपर संगी रूम के अंदर धीरे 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 चारकॉल की सर्फिस पर आकर चिपक जाती है हवा से निकल कर वह चारपर की सतह पजाकर सरफेस पजाकर चिपक जाती है तो हमारे रूम के अंदर कुछ हुमिडिटी कम हो जाती है तो किसके जगी हमिडिटी कम कर रही हमने अर्थ रस्वं की जगी है ठीक है नहीं तो इस तरह से लिख सकते हैं हो मेरी चार बच्चों आप कि हुमिडिटी कैन भी कंट्रोल्ड हुमिडिटी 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 ओफ ए प्लेस can be controlled, can be controlled by adsorption, by absorbing, by absorbing water vapor, water vapor on surface of adsorbent जैसे light charcoal, light charcoal ठीक है को प्रॉल्म होता किसी को तो ऐसे हमरे कुछ फिर्मना होते हैं जो हमें डेली लाइक में देखते हैं absorption की common phenomena ठीक है नहीं, not कर लो इसको को प्रॉल्म होता बताओ किसी को अब जाए इसको ठीक है और देखू अगर अब देखू मेरी पेरा बच्छों mechanism of absorption क्यों हो रहा है क्या मतलब क्यों हो रहा है क्या इसके पीछे लॉजिक है कि एक substance दूसर सब्स्टेंस के सर्फेस पर जाकर बैठ गया क्यों बैठ रहा हो क्या इसके पीछे रीजान है अब सब्सक्राइब तो इसका रीजन में प्यारे बच्छों बहुत अच्छी तरह समझाओं आपको देखो मैं जड़ाश लगे रहे ना जड़ा एक मैंने हापन एड्जर्वेंट लिया क्या एड्जर्वेंट लिया इसके समझे धियान से और एड्जर्वेंट की सर्फेस पर मॉलीकुल्स होंगे क्या होंगे मॉलीकुल्स होंगे इस तरह से एक मॉलीकुल दो मॉलीकुल तीन मॉलीकुल ऐसे बहुत सारे मॉलीकुल समाल दो एक मॉलीकुल मेरे अंदर यह है यह कहां पर है यह सबस्टन्स के अंदर वाला मॉलीकुल है इसको बलक मॉलीकुल की ब किससे घिर होगा चारं ओलाथ से गिर towards to recent हुआ है और बल बालम फोर्स लग कि इन वाजला मोलेकुल गूत कर तरह कर दो फोरसे खच authent कीच रहा है नीचे वागा दोयादा हुआ झा फूंपर्वार मौलेकुल ओपर खच इस पर चारह तरव से फोर्स जो लग रहे हैं वह एक्वल एमाउंट में लग रहे हैं तो यह कोई भी नेट फोर्स फिल नहीं कर रहा कि इदर को भागने वाला यह आपके जैपर इस्थिर है यह करके कोई इदर उदर से और उपर नीचे से इस पर बेलेंस फोर्स लगवा है कि लगवा बेलेंस फोर्स लगवा है इस्टेबल है हम पर ही क्या ही इस्टेबल है अब जरह अगर मैं सर्फेस मॉलिकुल को देखो किसको सर्फेस मॉलिकुल को देखो जहां से देखो तो यह मॉलिकुल इस मॉलिकुल से घर रहा है नीचे वाले मॉलिकुल से घर रहा है औ से रसे दौरम साथ से बीमेद्ष फो पड़ायस पर नीचे वाला मॉलीकूल नीचे को खीन्च रायस को को मैं कि क्या इसको ऊपर कुछ मॉलिकूल है यह क्या हुआ को कि यह यह वाला मॉलिकूल है सर्फेस करेगा नीची की तरफ क्षूचाम मैस्थ करेगा नीची की तरफ कशेति एस आप ले जाओ लेकिन आपको वपर कोई रख्षा करने वारा नहीं है तो आप क्या करोगे नीचे की तरफ ही जाते हैं जाऊगे पाने में डूपते चलिए रहा हुए एक्चुली यह हो रहा है कि सर्फेस का जो मॉलीकूल है आपका वह एक नेट डाउन वार्ड फोर्स फील कर रहा है नीचे की तरफ खिचा में हैसुस कर रहा है और यह चारा है आपने आपको स्टेबल होना इसकी स्टेबिल्टी यहां प एक यह पुल्टी नहीं हो पाना क्योंकि नीचे की तरफ खिचा में THKR आइए तो चाहता है और को करना चाहता है और अपनी लिकों कम से कम रखना चाहता है तो यह भी ऐसका मॉलेकुल की मैं कैसे सुद्ध себя कर सकता कि जाए और मुझर से और जुड़ जाए ताकि यहां पर यहां पर सक पर कुछ फोर्सिजंग गहां को कैटें फुरी व chim jaa यहां पर साथ से के मॉलिकुलक अने से सफय्स मॉलिकुल्स क्या होते हैं एस थेंडिया वह फिल करते हैं क्या करतें हैं सिल करतें हैं क्या से अर्ट दाउनitaire सिर्फ करते हैं मिनिश्चे की तरह खचा मेंस्व करते हैं एड और ऑर अड़ कि ए नमबर ऑफ कुरी भेलेंसी और इनके पास क्या होती है कुछ फिन जुटी लेंसी होती है जिनकर इनको हम unbalanced forces भी कह सकते हैं क्या कह सकते हैं या residual forces भी कह सकते हैं residual forces होते हैं और यह दखाएगी है residual forces या free balances या फिर unbalanced forces कहते हैं यह surface molecule के पास होते हैं के सबलब मौलेकूल इस्टेबल नहीं होता है और इनिफ्री विलेंसिज की वैसे एड़फ्ण्चरब्स होता है एड रेस्पंस्मिल फूर रैस्पंस eder ist luck मोले क्रिण एडर्सन के लिए किया होते ही रेस्पंसिबल होते हैं क्या होते हैं और रेसपंसिबल अब यह चाहेंगे कि मैं इस्टेबल हो जाओं इस्टेबल होने के लिए को सर्फिस कोई कोई मूब कर रहा मॉलिकुल उपर से ऐसे उपर से को मॉलिकुल आ रहे हैं को सबस्टेंस आ रहा है तो कह चाहेंगे कि भाईया इस सर्फिस मॉलिकुल के पास में कुछ अन्बिलेंस मैंटरियल के सर्फेस मोल्यकूल चाहरे हैं के हमारे पास आकर जड़ो हमारे पास आकर जड़ो ताकि हम now क्या कर देते हैं कर दो अपनी अद्य नेगी के एंके पास वोसी से आ जाओ आ जाओ और हम से बॉन्ड हो करते हैं कि यह कहाँ हैं किलाये लोग नो फ्रैंस मुष्ट पर रिक्राइब करते हैं और सर्फेस मॉलिकुल क्या कर देते हैं इस्टेबल करते हैं और उनके पास में कुछ फ्री बेलेंश या रेजिडूल कराने के लिए यह सर्फेस मॉलिकुल के अंदर ही प्रॉपर्टी होती है कि किसी मैट्रियल को एड्जर्ब करा ला है को प्रॉब्लम है था किसी को मेरे प्यार बच्चों को ठीक है मिटागे इसको तो आई होब दो यूविल बच्चेंड दे मैकनिजम आफ एड्जर्ट्सन समझ की हो गया कि इसके पीचे क्या लॉर्जिक था ठीक है अब जो को नहां से सुनों अब एक टर्म उता है हमारा enthalpy of absorption क्याता है enthalpy of absorption बहुत ध्यान समझना इसको कहते हम enthalpy of absorption देखो जब एक process होता है absorption का चीज़ है एक process है एक reaction type है जब एक process होता है तो process में क्या होता है या तो bond बनते हैं या तूटते हैं दोई चीज़ होती है bond breaking and bond formation ठीक है नहीं और आपको पता है जब process में bond breaking bond formation होगा तो उस process की enthalpy change होगी क्या होगी enthalpy change होगी या तो heat absorb होगी या heat release होगी समझ में आगया process के during क्या होता है enthalpy change या तो heat absorb होगी process के लिए या process में heat निकल जाएगी आपने पहलूँगी दो reaction दो process एक्जोथर्मिक एंड एंडोथर्मिक तो इसको भी जानना जरूरी है कि एक्जोशनिक प्रोसेस है क्या इसमें heat release होती है या heat absorb होती है यानि enthalpy change कैस आता है एक्जोशनिक प्रोसेस है या एंडोथर्मिक प्रोसेस है इसको जानना बहुत बहुत जरूरी है तो मैंने आपको एक process देहाँ रखना कि प्यारे बच्चे ने bond formation होते हैं क्या होते हैं bond formation होते हैं process के during right bond बनता है दो substance के between this sesucharism याद रखना energy release होती है क्या होती है energy release होती है energy क्या होती है इसको जोटे delta H bir commence जोटरी यानि process कैसा होता agothermik क्या होता है एक्जो थर्मिक होता है और experimental delta H जो होता है जोटा होता है क्यात रखना इसको a ह pó प्रोसेस में हीट एनर्जी निकल रही है तो उस प्रोसेस को डेल्टा एच जो होगा इन एन्थल्पी चेंज होगा वह नेगेटिव में लिखा जाता है और देखू अगर बॉंड ब्रेकिंग हो रहा है क्या हो रहा है बॉंड ब्रेकिंग बॉंड टूट रहा है अब यह वा कि अब्सर्ब में को में दल्ट कैसे होता है ऑजिट मतला हीट निकल रही है मतला कम हूं 200 है in ले रहे हो तो चिह इंजम सिस्टम की यानि पौजटिव इससे रखो निकल रहे हैं कम पॉजटिव हो रही है अब जरा हम यहां देखते हैं अब यह बताओ मुझे जब एड्जॉर्प्शन होता है तो बॉन बनते हैं तूरते हैं ज़्द सोचके बताओ कि इसमने पर यहां पर इसकी सर्फिस मॉलीकूल से यहांपर यहां पर कुछ अधर सप्पेंस की तो क्या है यह सब्सक्राइंट तो क्या करें यह और रहां और सब्रसेश क्या है और चाहरे को सब्सक्राइब बनते हैं नई तो उसमें हीट निकलती है यह फिर भूती है बताओ जल्दी से कौन से प्रोसेस होगा बॉन्डफ वर्मिशम के डूरी नदी रिलीज होगी यह अब्जर्ब होगी जल्दी बताओ रिलीज होगी यह एप्जोथर्मिक होगा तो याज रखना इसको प्यारे process क्या होता है आग जो ठरूमिक होता है ऐच एज एड़ जंस बञाएं bowling फ्रार्मिशन प्रोसेस क्या यहें एक ऑपन फॉर्मिशन प्रॉसेस होता है यानि किसी नेगेटिव रहता है नोट करें याइसको हुआनो इसको डैटाएच less than सब्सक्राइब देखो थर्मोडानेमिक्स ऑफ एड्जोस्टन जो मेरे प्यारे बच्चों में आपको बताना चाहता हूं कि जो एड्जोस्टन प्रोसेस होता है वह एक स्पॉन्टेनेस प्रोसेस क्या होता है जो प्रोसेस खुद अपना से चलते हैं उनको कहा रहता स्पॉन्टेनेस प्रोसेस प्रोसेस होता है एक होता नोन स्पॉन्टेनेस प्रोसेस प्रोसेस वह होता है जो अपना से केरी आउट होता है जैसे हम जानते हैं कि एड्जोस्टन जो हता है कि spontaneous process क्यों है कि जैसे मालो आपने को एर्जर्वेंट लिया इस तरह से एर्जर्वेंट लिया और यहां पर हमने को गैस छोड़ दी इस प्रकार से इसके उपर से एर्जर्वेंट देना है तो गैस के मॉलेकुल्स अपना से दीरे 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 सर्फेस पर आगर क्या हो जाने एड्जर्व हो जाएंगे तो बताओ मेरे प्यारा बच्चों यह जो प्रोसेस हुआ क्या यह अपना से नहीं चला अपना से चल गया तभी तो कह रहें कि spontaneous process है रा को थर्मोडायनमिस पढ़ना पड़ता एड्जर्वसं के लिए जिसमें हमको तीन चीज़े पढ़नी होती है एंट्रोपी एंथेल्पी एंड गिस एनर्जी राइट तो इसके जरी हम बता सकते हैं कि एक spontaneous process होगा यह non spontaneous process होगा इसके जरी बता सकते हैं तो देखो मेरे प्या degree of randomness degree of randomness उसको करते हैं entropy degree of randomness अब जैसे तुम्हें देखा होगा जैसे मालो हमारे पास को खेल के मैदान है यानि कि कोई playground है वहां पर प्लेयर्स होते हैं वह इदर भागते रहते हैं कभी दर भागया कोई दर भागया तो वहां पर क्या होता है कि कोई भी चीज organized manner में नही होती है कोई प्लेयर्स भाग रहा है तो वहां पर क्या है वहां रैंडमनेस बहुत जदा है और यह बतायाता है कि जब सिस्टम की रैंडमनेस जदा होती है तो उसकी entropy हमेशा जदा होती है और अगर मैं एक classroom को देखूं या एक prayer hall को देखूं तो वहां पर क्या होता prayer hall में या फिर classroom में सारे जो strengths होते हैं वो एक organized manner में लगे होते हैं तो वहां पर रैंडमनेस क्या होती है कम होती है तो कह सकते को वहां पर जो entropy होती है वो कम होती है तो आई हो आप समझे को कि entropy का मतलब क्या है जहां पर रैंडमनेस ज्यादा है system की वह entropy ज्यादा होगी जहां रैं जब संजब हो रहा होगा किसी gas का किसी solid surface पा तो वहाँ पर यह देखना है कि gas की entropy घट रही है या बढ़ रही है यह चेक करना है उनको तो आई यह मैं चेक कराता हूं आपको जैसे मेरे पास इस solid एर्जर्वेंट है क्या है solid एर्जर्वेंट है solid एर्जर्वेंट है मेरे पास राइट एर्जर्वेंट ठीक है और यहां पर मैंने gas को इसको पर ले आया हूं यह गैस के molecules हैं जो यहां पर randomness बहुत ज़्याद होगी गैस के molecules इदर उदर भाग रहे होंगे इदर उदर भाग रहे होंगे तो entropy यहां पर बहुत ज़्याद हो रही होगी गैस की इतनी वास रही आगई अब जैसे ही gas की entropy क्या होई होगी खट गई होगी इतनी मासल मा लगए चाक यह लाद रखना आको मेरे प्यारे बच्छों जब एक less German होती है क्यों होती है और सॉरिद सरफेस किसी सॉरिट cidade इर्जर्वेंट पर कोई गैस हीश है ऑफो जाती है किया हो जाती है आज गैस इस लोकेलाइजड को गैस जो कुछ जो होग यह लौकेलाइजड है इस वात उसकी एंट्रफी उंट्रफी होता है इस अगला इस किसी सिश्टम की तो उसका delta S कैसा होगा नेगेटिव होगा और entropy अगर बढ़ रही है तो delta S की value किसम होगी positive होगी इतनी बार समझना तो यहाँ पर क्या हो रहाँ मेरे प्यार बच्चे बताओ gas के molecules before absorption high entropy रखते हैं जब gas के molecules erdormant की surface पर आकर localize होगे erdormant होगे तो gas के अंदर randomness बहुती कम हो जाती है ऐसे कह सकते हैं कि entropy उसकी घट जाती है तो यह point आपको याद रखना है कि gas की जब absorption होता है तो उसका entropy क्या हो जाता है कम हो जाता है तो gas जोती localize हो जाती है तो यहाँ पर हमने entropy का factor भी हमने explain कर लिया अब बात करते हैं एंथल्पी की एब्जॉस्ट्र फैंथल्पी मैं आज इसको जो रहा जहां से देखो आपके तो entropy क्या लिखनी है हमको इसकी एब्जॉस्ट्सन के लिए डेल्टाइस क्या होगी नेगेटिव अब बात करते हैं एंथल्पी की अब मेरे प्यारे बच्चे बताओ जब कोई गैस किसी सॉलिड सर्फेस पर आकर एब्जॉर्ब होती है यानि एब्जॉस्ट्सन जब होता है तो हीट रिलीज होती है यह एब्जॉर्ब होती है मैंने आपको पिछले उसमें बता था टॉपिक में बता था आपको पता कि एब्जॉस्ट्सन एक एब्जॉथर्मिक प्रोसेस है क्यों एब्जॉथर्मिक क्योंकि यहां पर एब्जॉर्वेट के मॉलेकुल आते हैं सर्फेस के आसपास या सर्फेस पर तो वहाँ पर एक bond बनाते हैं surface पर बनाते हैं और मैंने बता था है जब दो molecules के बड़ी बॉन्ड फॉर्म होगा तो वहाँ पर energy release होगी हमेज़ा राइट क्या होगी release होगी तो तो कह सकते हैं यह डेल्टा है होता है एड्जोसन के लिए वो भी क्या होता हमारा negative होता है है सब्सक्राइब क्या होती है रिलीज होती है डूरिंग डा एड्जोसन एड्जोसन के डूरिंग हीट एलर्दी रिलीज होती है तो डेल्टा एच्वी क्या रहता है असका नेगेटिव रहता है इतनी का सब्सक्राइब अब जहां से देखो तो डेल्टा एस भी नेगेटि सब्सक्राइब करुदाब यह क्या हुआ एक्षाय्ट ही तो टो नीधिफ चला टेज सब्सक्राइब और मेरे पास एक equation है डेल्टा जी बरावर डेल्टा एज माइनस T डेल्टा एज ये वाली equation है इस equation के जरीए with the help of this equation with the help of this equation इस equation के जरीए we can predict we can predict हम predict कर सकते है right क्या predict कर सकते है the process the process is spontaneous or non-spontaneous spontaneous होगा या फिर non-spontaneous होगा या equilibrium पर होगा या फिर equilibrium पर होगा इस equation के जरीए हम क्या बता सकते हैं इस equation को solve करना परता है particular process के लिए और जब इसको solve करते हैं डेल्टा जी की value निकालते हैं तो डेल्टा जी की value देखकर हमें decide कर लेते हैं कि जो given process है क्या वो एक spontaneous process होगा या non-spontaneous होगा या वो process equilibrium पर होगा यह हम बता सकते हैं इस equation को solve करके यानि डेल्टा जी की value calculate करके डेल्टा जी की value calculate करने के लिए हम उस process के लिए डेल्टा एस की value लगानी होगी और टी डेल्टा एस की value लगानी होगी वेल्टा लगाने के बाद में डेल्टा जी की value निकली जाएगी इसमें टी क्या मिल गया है बच्चु temperature क्या है temperature और डेल्टा एस पताईए आपको enthalpy change और डेल्टा एस के मतलब है entropy change दोनों की value लगानी प्रोसेस के रहे हैं अगर डेल्टा जी हमारा आता है negative क्या आता है नेगेटिव तो process कैसा होगा spontaneous process होगा कि समझ में आगया कि इस पॉंटीनेस प्रोसेस होगा और डेल्टा जी अगर हमारा आता जीरो क्याता है जीरो तो process होगा equilibrium पर इस पर equilibrium पर हो एक कि प्रोसेस होगा और यह तीन केसी से नेग्सी के डेल्टा जी अगर नेगेटिव है तो spontaneous होगा डेल्टा जी पॉजिटिव है तो non spontaneous होगा और डेल्टा जी जी गेर्स का composition हो रहा होगा किसी solid surface पर तो process spontaneous होगा यह non spontaneous होगा equilibrium पर आएगा यह check करना है हुआ को तो check करने के लिए हम क्या करेंगे um and nécessite करेंगे дел से नहीं यह है नुध किया लिए है मिना दे ले देखो इव्जर्ब ये क्या गया है एक लोग टेंप्रिचर लोग टेंप्रिचर पर राइट 4a एड्जर्चं के लिए लोग टेंप्रिचर पर देल्टा जी जो आता है डेल्टा जी इस इन-negative इस इन-negative लो-temperature पर एफ्जुस्टिन के लिए डेल्टा-जी नेगेटिव में होता है इसलिए कह सकते हैं इसलिए एफ्जुस्टिन कैसा प्रोसस है है स्पॉन्टेनियस होता है मैं आपको value रखते दिखाँ है कि नेगेटिव में क्यों आता है एक दिखेंगे कि यह इंदर जी अमने ?... गेहां से होता है। हुआ है और डेल्टा असका HOW यह भी नेगर्या होता है जहां से पोधिया जैसे समादा इसको यहां पर मैंने क्या लिए नेगेटिव साइन इस लग रहा है तेंपरिशर में यहां लगाई और मैंने हमें आपर इसको कई लिया डेल्टेस भी नेगेटिव ले लिया तो तोती गाये डेल्ट अब म dobr la ? राइट और नगेटिव नेगेटिव मिलेकर क्या बन जागा पॉलेटिव बन जाहेऊ लिया एक तरह से मान के चलो पूरा होल्ड टीडेहर होता है वह तो है मैं कि तीड़ेस जो होता है माइस स्पीड रखनों सिस्क्राइब इस इन पोजेटिव में होता है युथा पूरा पूरा जो माइनस टीडेल्टा स रहता बैख फॉल बनीप Boss कि डेस्टेव में हैं मैं यहां देखू डेस्ट भी नेगक्टिव में है तो पूरा माइनस टी डेल्टा एस आप उपो पोजी तिमा आटा है और डेल्टा एस के रहता हां मेरा नेगटिव में रहता है सबना गया अब यह देखना है हमको कि delta g negative में मुझे लाना है कोगि मुझे spontaneous process रखना है तो क्या होना चाहिए इस पूरे की जो value है राइट वो कम होनी चाहिए और delta h की value जाद होना चाहिए मतलब delta h for spontaneous process spontaneous process के लिए spontaneous process के लिए delta h must be in more negative more negative than minus t delta s यानि इसकी value जाद नेगेटिव में होनी चाहिए और इसकी value हमारी क्या होनी चाहिए less negative होनी चाहिए एक तरह सा मान के चलो जैसे मालो यह है delta h की value आ रहे है बहुत जाद नेगेटिव और यह आ रहे है बहुत कम value यानि positive मारी value यह positive में कब आ सकती है यानि इसकी value यानि delta h जो है वो more than t delta s यह होना चाहिए यहां से देखो यानि इसकी value जो है वो more negative होनी चाहिए होनी चाहिए समझना गया और t delta s हमारा होनी चाहिए काम जैसे मालो यह example ले रहा हूँ मैं जैसे मालो एड़ोसर के लिए delta h की value आ रहे है यह delta h की value है माल लिया इस तरह से ठीके नहीं और minus t delta s आ रहा है calculate करके मालो positive 200 200 इस तरह से kilojoule इस तरह से आ रहा है तो जब आप delta g निकालोगे minus 2000 plus 200 इस तरह से निकालोगे तो कितरा आएगा minus 1800 kilojoule सबना आगे इसका मतलब यह है याद रखें कि temperature lower होना चीए क्योंची यह temperature lower होना चीए low temperature अगर होगा right तो हमेशा delta g वह आएगा वो negative में ही आएगा delta g किसमा आएगा negative में आएगा अगर हमारा temperature lower है क्योंकि low temperature होगा तो पूरा जो minus t delta s है वो कम होगा और delta s जो होगा वो ज़्यादा negative होगा तो जहां हम दोनों की value को put करेंगे इसकी value put करेंगे तो delta g हमारे सब negative में ही आएगा और अगर ध्यान से देखो temperature अगर बढ़ता रहा बढ़ता रहा बढ़ता रहा और बढ़ते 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 मालो यह आगे इसकी value के बराबर इस तरह से value आगे t delta s की minus t delta s की value मालो बढ़ते बढ़ते temperature बढ़ता आपने इसकी value आगे मालो 2000 इस तरह से आगे तो delta g किसमा जाएगा negative उसमा जाएगा जीरो आजाएगा यह उस condition में क्या जाएगा जीरो कैंसिल हो जाएगा यह यह एक्लिव इस पर प्रोसेस आजाएगा तो याद रखो कि अगर हमें एड्जोस्टन कराना है किसी गैस के spontaneously temperature should be kept low temperature को कम रखा जाना चाहिए तब ही एड्जोस्टन better होगा और एड्जोस्टन होगा अगर आप में temperature बलाते रहे बलाते रहे तो minus t delta s जो होगा वह इतना है पहुंच जाएगा कि वह delta h की value को counterbalance कर देगा बिलेंस कर देगा और उस condition में delta g 0 आ जाएगा रही जब इन दोनों की value को रखोगे delta g positive आएगा यानि process equilibrium पर आगया यानि कि आप कोई absorption आगर possible नहीं है तो इस चीज़ का जहान रखे हों यह main cheer है कि अगर एड्जोस्टन हमें रखना है एड्जोस्टन एक spontaneous बनाना है तो temperature low रखना चाहिए ताकि delta g हमारा negative हो जाए क्या हो जाए नेगटिव हो जाए इसका मेंटर नहीं था बस मेंटादस को अगर अगर देखो Types of Ads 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 None Ads Ads connect positive कोई कोई का मॉलिक्यूल है इस तरह से जब इसकी सर्फिस पर आया तो यहां पर क्या बनता है बॉंड मैंने आपको बताया था एक बॉंड फॉर्मेशन होता है यह बॉंड बनते हैं अगर यह बॉंड बन रहा है कि यह बॉंड बन रहा है यह दो टाइक को बन सकता है एक तो बन सकता वी वांडर वाल sour Chanel वांडर वांडर वाल four यह बन सकता है कि यह बन सकता स्क्रा केंट के Marvel १र्ट यह बन सकता है यह तो बनेगा वीग वांटरवार फॉर्स एड्जर्वेटर रोण में यह बनेगा स्ट्रॉं केमिकल बॉंड राइट तो यानि कि बॉंड जो बन रहा है वह अलग अलग टाइप का बन सकता है अलग-अलग मेगनिटूड का बन सकता है तो इसी के बेश पर हमारे पास में द लोता को बताक्त में तो सब्सक्राइब और बेसी सब्सक्राइब या हम बिट्वीन और यन इंटर्वेंट में आगजर्क्त स्क एक तो होता है ऐक तो होता है कर या फिर को का शीघकल एड़र्पशन भी कहते हैं इसको कज्छी कर एंश के Сवीघन के थीजिकर यह निया ठीक, अनु मेटर इसके जिसलों 10 रोल स्ट्छार बीया, हो तर सक वर दो दूसरे नाम द्ये स्वेश्च है का र संभी कहतम है है उयद्ट को होता है यह ऑध हिसको समझें वृह यह यह सां हो रहा है वीग मारवान फोर्स के दौप एक टेकिंग प्लेस ऄंबाई ट्र इसको मैं शुदक ते टीकंग प्लेस है तो तै हुदर कर अंब प्लेस को नोट करें बाई वीक वांडरवाट फोर्स लिए अध्रРЕस कि वांडरेवाल को अगर कोई एक्जसन वीग बाल्टरवान फूर्ट के दोवारा हो रहा है तो वह किलाएगा फुजिकल एक्जसन और जो प्रोसेस ट्रॉण क्यमिकल बॉंड के दुवारा हो रहा है तेकिन प्लेश बाई स्ट्रॉण केमिकल बॉंड यह अगर chemical bond strong बंद रहा है strong chemical bond बंद रहा है एड्जर्बेट और एड्जर्बेंट के बिट्वीन तो नहीं पर मांगा जाएगा chemical absorption और chemical bond कॉन से सकते हैं like, covalent और ionic और ionic या तो bond होगा ionic या होगा covalent strong chemical bond या तो covalent nature का होगा या फिर ionic nature का होगा कि संब्सक्राइब आई हगा लिथक और फूर्स के द्वारह हो रहा है यार्जर्फशन या पर यजोटोर धुकेश्रवेंट के बिट्विध्वाटैबर फूर्स बंद रहे हैं तो केने में और लिख और कभी कभी क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों कि दोनों प्रॉसर एक साथ होने लगते हैं और उस कंडिशन में हम पहचान नहीं पाते कब फिजिकल हो गया कब केमिकल हो गया तो याद रखो इस चीज़ को भी सम्टाइम्स कभी-कभी एक साथ होने लगते हैं लेकिन हम पहचान नहीं पाते आडेंटिफाई करनी पाते कि इसे के तो कब उता है तो हम कर पाते कि कहां से कब तक नहीं कर आधें आपको मैं कि जैसे मेरे पास ये निकलस मीसमालिषक है शाय किसकी निकल्य सरफेस है कि कुछ है छिवागा तरहा हॉत आज तrix yeah अधे जहां कि पrekत ह है लोगन के स्वी पत्राइब किस था अथ Nam अब इस तरह से निकल की सर्फेस है यहां पर है कि मैंने हीड्रम इस छोड़ी की क्या है जो ऱर्फेस की आप है इसकी सर्फेस पर आपर फिजिकल एड्शोफन कर जाते हैं या जाते हैं इसे यहां पर उसके पूरा मौलuttर इसत्रे से लीग वांडरवाल फोर्च बना गया इसत्रे से का जंड यहां पर नंप रहां फोट फूर्स बन गया है ले वद्रवाल फोत्स बन गया है यहां पा और इहां पर कॉए सा fusion हुआ भी फिला ली एः जwedट सब्सक्राइब सब्सक्राइब और टैंपरजर हमाला है लो डो टैंपरिचर पर इनी सरी क्या होगा इंजिराद में क्या होगा रूटमज कर निकल की सरफेस면 कर टेमपर्चर बनाते हो तो हाइजन गैस जो एड्जर्शन होने लगता है राइस तो हाइजन तो हाइजन का जो मॉनीक्यूल होगा वो को डिस्ट सिंट हो लाएगा उन्पू हीडिफल और जैसे हरें को कुछ था हर जो कुल होने तूटे लें तो हर्जाइटम के अटम्स जह होंगेड को निकल एकिंट Self के पार wherein निकल एकनम इसके सांट में कैमिकल बना ना शुरुत बढ़ें यानि कि तुन्ति chemical एड्जर्शन होने लगेगा संगा गया एस टैंपरचर इंक्रीजिज हार्जन मॉलेक्ट डिसोसेटेट इंटु हार्जन एटम्स एंड देन हार्जन एटम्स जो होंगे वह स्टार्टू फॉर्म स्टार्टू फॉर्म केमिकल बॉंड स्टार्टू फॉर सुट्रार्ट फॉर्म केमिकल बॉंड बनाना शुरू करते के पूरा मॉलीक्ट तो इक साथ स्ट्रों केमिकल बॉंड नहीं बनाएगा उसके एटम्स ही बनाएंगे तो जैसे तरन प्रफ्रन उसका केमिकल एड्जर्सन हो जाएगा तो टैंपरचर जैसे मढ़ा है तो फॉ फीजीकल फीजिकल यजो होता है हो कैमेश अजोसन पैस हो जाता है इसमें रीजों से। की लाथ वह सूरस्पते हैं फोनादिक adxENT को लखेंगे हम के एट लोट்सर योग टेमपरिचर टेमपरिच्रेश्टाइं even low temperature temperature पर पर मो इंस प्चिभल एप्साइस इस थे सफ्चीप आपनेगिंट ने जैसinda एज टैंपर्चर राइज इठ जाता है इट केंट पास इन्टु केंड एड़ता है कि इतनी बाषनमनाई सबके इसका मत रही हो कभी कभी ऐसा देखा जाता है कि फिजी कर और केमिकल एड़ाइब के एक साथ होने लगते हैं लेकिन अलग अलग कंडिशान में अलग है टैंप पर फिजिकल एड़ोसन होगा और जैसे हाई करोगे तो केमिकल एड़ोसन में कंवर्ट हो सकता है जैसे मैं आपको निकल की सर्फेस पर हर्दिंग गेस को पास के स्टार्टिंग में लो टैम्पिचर रखा तब फिजिकली एड़ जरू हुई गैस यानि वीग बार रपान फो अब मेरे प्यारे बच्चो बताता हूं तुमको में अब फैक्टर्स एफेक्टिंग एड़ोसन को एफेक्ट करने को कौन-कौन से फैक्टर्स होते हैं यानि एड़ोसन किनकी फैक्टर्स पर टेपेंड घर पार तो इसकी कुछ फैक्टर्स हैं और फैक्टर्स को सब्जाए हूं एक एक तर ले रहा हूं मैं सर्फेस एरिया क्या इडावसेस एरिया और यह और का जिस सुलिड एड्जर्वेंट पर हम एड्जर्वेंट करा रहे हैं उसका सर्फेस एरिया जादा होना चाहिए क्या जादा होना चाहिए अगर सर्फेस एरिया जादा होगा तो गैस का एड्जर्वेंट हमेशा जादा होगा समय मा गया यानि कि as surface area of adsorbent अगर हम adsorbent का surface area बढ़ा रहे हैं increase कर रहे हैं तो क्या होगा then exhaustion जो होगा gas का कि एक तरह से surface area बढ़ाने पर गैस का एड्सर भी बढ़ जाता है कि यहां पर मेरे पास में यहां पर मेरे पास को solid adsorbent क्या है solid adsorbent और और वह अभी किस वर में है solid adsorbent मेरे पास तो एसके surface area सड़ली बढ़ंगा आपने देखा हुआ कि अगर हम किसी क्रिश्टल को पीश है तो फैल जाता है ऐसे करके उसका सर्फेस इरी जादा बढ़ जाता है और जितना जादा सर्फेस इरी पढ़ेगा उतनी जादा गया से अब इतना है अब यह पाउड़र्ड फॉर्म में है जब इसकी पाउडरिंग करता हूँ यानि क्रशिंग करता हूँ इसकी पीशता हूँ इसको में जब पीशता हूँ इसको में तो इसका सर्फेस इरी बढ़ जाता है पहले इतने एरिया में फैला हुआ था चार्कॉल अब पीशने पर और बढ़ गया उसका सर्फेस इरी बढ़ गया तो जितना सर्फ से बढ़ाया पीस कर उसको फेला कर तो उसकी सर्फेस बढ़ गई सब्यादध गया इतनी वासन माई सबके तो इसका मतलब यह हुआ कि या एड्जर्वेंट का सर्फेस रे बढ़ाने परPN रखें बढ़़ाएं चाओ फजीगल एड्जर्वेंट संहों क्यामिकल इड्जर्वेंट्व बर्द जाती है तो याद रखो जब भी हमको सॉलिट एड्जर्वेंट यूज कराने के लिए उसको फाइनले डिवाइडिड लें यानि कि पीस कर लें ताकि वह एक एड्जर्वेंट बन जाए वह जाद से जादा गैस को अपनी सर्फेस पर एड्जर्व करा ले जैसे तुम इस तब एक्जाम्पिल देखा हुआ कि मालों जैसे हमारे कपड़े धूलते हैं हमारे तो जहां कपड़ों को इस तरह से कॉंट्रेक्ट मेंनर में लेते हैं इस तरह से राइट और इसको ऐसे रख देते हैं तो यह आशनी से सूखते ने ड्राइनी हो पाते हैं क्योंकि से रहे पढ़ जाता है वाट रखा राइट तो वाटर के मॉलीकूल बहुत तहीं से एपरेट रहने लगते हैं सर्फेस एरिया का रॉल है यह अग्या दूसरा फैक्तर है हमारा प्रेशर का किसका प्रेशर का दिखो ध्यान से प्रेशर कि इसमें बतायाता है कि अगर मुझे किसी गैस का प्रेशर हाई करना है यह अगर हमें किसी गैस का प्रेशर हाई करते हैं तो उसके एड्योस्टन पर क्या एफ्यक्ट पढ़ेगा ध्यान रखो कि जैसे हम प्रेशर बलाते हैं गैस का गैस कर एड्योस्टन होता है वो बर् गेश एड्जरवेट जैसे जैसे गेश एड्जरवेट काप्ड यह इंक्रीस करते हैं तो क्या होता है जा एड्जर्फशन एड्जर्फशन जो होता है वह इंक्रीज होने लगता है क्यों लगता है क्योंकि बिकॉज ग्रीजिंग प्रेशर बहाने से और इंक्रीजिंग प्रेशर प्रेशर बहाने से वोल्म ऑफ गैस डिक्रीज़ और इसी की हमको नीड भी है हम पर देखो कैसे इसे मेरे पास में यहां पर कुछ solid adsorbent है राइट जब मैं हमारे पास में gas adsorb नहीं हुई थी तो gas ठेली हुई थी चार तरफ उसका volume बहुत ज़्यादा था राइट अगर मैंने इस gas पर pressure मार दिया जादा pressure high कर दिया इस gas को यानि high समया गई तो याद रखो कि जैसे हम pressure को बनाते से ले जाते हैं बनाते से ले जाते हैं gas बहुत जल्दी यल्दी जल्दी आकर adsorb होने लगते हैं तो pressure बनाने से gas का volume तेई से घटता है और जैसी volume gas का तेई से घटेगा तो याद रखो इसको भी factor को भी gas का pressure बढ़ाने से हमेशा absorption क्या होता है increase होता है समया गया क्योंकि gas का volume decrease होता है इतनी वा समया गई लेकिन ऐसा भी नहीं है इसमें कि आप permanently pressure बढ़ाते चले हो बढ़ाते चले हो बढ़ाते चले हो कि हमेशा gas का इंक्रीज होगा नहीं राइट वह ऐसा होता अच्छली मैं आपको बताईता हूं फ्रसा जैसे इस सर्फेस आपकी ठीक है डी गैस के मॉलेकुल यहां पर है आपने पहले इसका प्रेशन लो रखा तो कुछ मॉलेकुल गैस के अड्जर्व होगे इस तरह से फिर आपने फर्दर प्रेशर पढ़ाया उठ और गैस के अड्जर्व ह हो पाएगा नहीं क्योंकि फुली कवर्ण हो गई सर्फेस पर यह सर्फेस जितनी भी थी हमारे पास में वह अब फुली कवर्ण होगी गैस के मॉलेकुल से अब प्रेशन कितरा ही बढ़ाओ आगे कोई एड्जर्वेंट नहीं पढ़ेगा जब तक अबेलेवर्ड रहती है सर्फेस एड्जर्वेंट की तब तक गैस का एड्जर्वेंट बढ़ता रहता है प्रेशर बढ़ाने से लेकिन जैसे ही पूरी सर्फेस कवर्ण हो जाती गैस के मॉलेकुल से तो फिर गैस के एड्जर्वेंट आगे बढ़ता नहीं है चाहे कितरा ही प्रेशर बढ़ा दो मुल्टी लेयर्स बननी सुरू हो जाती है जो भी एड़र्शन नहीं कहाता है एड़र्शन नीशे वाला है सब्सक्राइब तो यह भी आध रहो लेकिंगे फिर भी हम कोई देखना हो कि अगर हमें बिफोर ऑकुपाइब दा सर्फेस ऑफ दा एड़र्वेंट यानिकी सर्फे जाए उसके बाद कि प्रेसर बढ़ाओ गैस बिल्कुल इंक्रीज नहीं होगा इतनी बाद सालमाई सब्सक्राइब लेकिंग बढ़ता है प्रेशा परणाएं से गैस का इंप्रिश्टर आप यहां से पहले तेंप्रिशर कि क्या होता तेंपरिचर से देख शिखा धे हम से एक एग एफधी टैंपरचर इंक्रिजिस तैंपरचर बढ़ाते हो राइट जैसे थे नाथ हो फिजी कर एड़ स्वस्वाऑ ग्यास गैस गास गासर धज्तम होता है कि गैस वोल्यूम इनक्रीजिस वोल्यूम इंक्रीजिस यह कैसे तो गैस डी जॉर्ब हो जाती है जाती है गैस इजन डी जॉर्ब अगर आपके टेंपरिटर प्रफा दिया तो फिजिकल एड्वसंग गैस कि क्यों लेगा डिक्रीज होने लगता है होगा कि यह टैंपरिचर बलाने से गैस का वोल्यूम बढ़ने लगता है याई यह बार फिर आप ने फिर आपने सर्फेस पर आप फर्दर टैंपरिचर बलाया तो अलग हड़ सकती हुआ है याद रखे हम कि टैंपरिचर बलाने से लगळूम हमें तक पर पर इस पर कहथे सकते हैंकि एट सो एत लोड टैंप्रशर लोड तेंप्रिशर यह शूसर के आज ए थिए का सीज़क्त कराना है तो मुझे चैंपरचरंचा है लो रखना है कम से कम रखना तभी उसका एड्जोस्टन होगा फजी कर रहे हैं इसमें मता गया है कि आउन इंक्रीजिंग टेंप्रिचर टेंपरिचर बलाने से एड्री आधल होता है छाया है कि यह रहूं कि क्या होता इंक्रीज होता है और यह क्या होता डिक्रीज होता है यह आत रखने हो कि नौट करने से तीन फैक्टर हमारे काम कर गए तेम्परिचर प्रैसर एंड सर्फेस एरिया बड़ा देश को अब देखो अब लेता हूं मैं अब करेक्टरिस्टिक्स आफ अफ अब अब आजिए अमस्वाट या इस एक जए आजएंस की अप टी तो मैं आपको बता दूँए 2 ए यह नमबर बन है हमारा है लेस इस पैसिपिक लेस इस स्पैसिफिक मतलब इसके बता गया है कि जो फुजिकल एड्जरस्टन होता है किसी गैस का वो लेस œस्पैस्टिक होता है इसका मतलब समझे להיות इसका होता है जेकलब्वायश्टन किसा होता है मारा Most of gas का सुनता है less specific क्यों होता है less specific होता है मतलब क्या इसका as wonderful forces are universal of all gases are universal इसका मतलब समझे हम क्या मतलब इसका दोखो क्या होता actually कर दोखो ले चाहे गैस कोई सीवी है है चाहे है चाहे है कारवन डायोकसाइड है चाहे औक्सिजन है कोई सीवी गैस है हर गैस वादरवाल फोर्स जरूर बनाती है या इसका मतलब जब भी किसी गैस को किसी इड्सरवेंट पर ले जाए जाएगा तो उसका 100% फिजिकल एड्सरवेंट जरूर होगा ऐसे नहीं के हर जिन गैस का फिजिकल एड्सरवेंट होगा ऑक्सिजन का नहीं होगा या कारवन डायोकसाइड का नहीं होगा नहीं नहीं जितने भी गैसिज हैं वो गिवन एड्सरवेंट पर 100% फिजिकल एड्सरवेंट जरूर करती हैं क्यों करती हैं क्यों करती हैं क्यों सभी गैसिज के लिए वाड्रवाल फोर्स कैसे होते हैं यूनिवर्सल होते हैं क्यों सभी गैसिज वीग वाड्रवाल फोर्स जरूर बन फिजिकल एड़ोसन जरूर होगा इसलिए का सकते हैं कि लेस्ट स्पैसिटिक होता है इसमें कोई ऐसी इस्पैसिसिटी नहीं होती कि इस गैस का फिजिकल एड़ोसन होगा इस गैस का नहीं होगा यह इस गैस का नहीं होगा ऐस सब कुछ नहीं है क्योंकि सभी गैसिज के दूसरा देखो दूसरा है करेक्टरिस्टिक इसका नेचर ऑफ एड्जर्वेट क्या है नेचर ऑफ एड्जर्वेट यानि गैस के लिए लिए आगया जाता है गैस कैसी होनी चाहिए तो यह बता गया है कि इसली लिक्यूफाइवल गैसे इसली लिक्यूफाइवल गैसे जो गैसी आसानी से लिक्यूफाइड हो जाती है यानि कि जिस गैसी के लिक्यूफाइड होते हैं वह गैसी आसानी से लिक्यूफाइड हो जाती है यानि जिनके लिक्यूफाइड होते हैं जोटे के लिक्या टोर्टार कैंगा सबूक्राइड होते हैं यानि जिन गैसिस के critical temperature higher होंगे वह आसानी से absorbed होंगी और जिन गैसिस की critical temperature lower होंगी वह आसानी से absorbed नहीं होंगी तो अगर मेरे पास में यह कुछ gases हैं जिसे मेरे पास में gases है A gas, B gas और C gas इसका critical temperature मानलो मैंने लिया है मैंने एक hypothetical ले रहा हूँ है जिसे मैंने इसका 630 Kelvin ले लिया इसका 400 Kelvin ले लिया और इसका 190 Kelvin ले लिया और इसका 33 Kelvin अब यह बताओ कि अगर इन तीनों gases को मैं वन ग्राम activated charcoal पर adsorb करा दो इस पर एक ग्राम activated charcoal मैंने लिया जो कि adsorbent का काम कर रहा है यह तो बताओ कौन सी gas easily एक ग्राम activated charcoal पर adsorb हो जाएगी तो याद रखो इस concept को कि easily liquid gases having higher critical temperatures can easily adsorb than the gases have lower critical temperature यानि सबसे जो adsorbent fast होगा वो A gas का होगा उससे कम B का उससे कम C gas का adsorbent क्या होगा है डिक्रीज हो रहा है याद रखो कि अगर A gas को मैं adsorb कराऊंगा एक ग्राम activity चांकर पर यह तेजी से adsorb होगी उससे स्लोली होगी B और सबसे कम स्लोली होगी C यानि C जो gas होगी वो दीरे-दीरे adsorb होगी इतनी बास में आगे not करो इसे ऐसा कोशन पूशन सकता मौन आपको दो गैस दे दी दोनों की critical temperature आपको प्रवाइड कर दीए कि बताओ एक ग्राम activity चार्कॉल पर कौन से इसली adsorb हो जाएगी तो याद रखो जिसका कंटिकल temperature हाया उसका इसली एब्जोस्चन हो जाएगा कि इतनी बास में सब्सक्राइश अपके not करो इसे को प्रव्लम आते किसी को बड़ाव इसको और दिखुआ अगे तीसरा फेक्टरल याँ ने रिवर्सिबिल का इसका रिवर्सिबिल तीसरा characteristic का रिवर्सिबिल रिवर्सिबिल नेशा जो को मेरे प्यारे बच्चुर में आपको बबिताएता हूं जिसे हुआख कि सब्सक्राइब इस एक का है कि त्रकार इस पर हमारे पाते हमंट में कर रहा है कि समस्थरे नुट का हमारे क्या ल्हें मैं श्याइज खराना का धाया लियाव अब जाएगा solid gas system बन जाएगा plus heat निकलेगी तोगी एल्जोथर्मिक होता है यह एड्जॉब्स पर अब देहां से देखो यह गैस एड्जॉब्स हो रही है वो कैसे हो रही है by weak बांडर्माल फॉर्स के दवारा यह वाहने डावार फॉर्स की दवारा एड्जॉब्स हो यानि कि गयस मॉलिकूल्स और solid बहुत ही वीक फॉर्स बना है बहुत ही कमजूर फॉर्स बना है यहाँ पर यहाँ पर हमारा को एड्जॉर्वेट है जो होती है गेस के इस पूई तो वहां से वह सकती है तो कह सकते हैं कि फिजिकल एक्रशनिक रिवर्सिबल होता है क्योंकि हमेशा इससे बंटा है केरियाउट करता है गया सहन Pol क्योंकि वीग वांटरवाल फोर्स बन रहा है स्वरिड संफेस और एर्जर्वेट के बिट्वीड वीग वांटरव फोर्स उसकी वैए से यह रिवर्सिबल करेक्टर दिखा रहा है मिटाजो इसको अब देखो हीट ओफ एड्जर्शन कि फोर्स इसका क्रेक्टरिस्टिक है हीट ओफ एड्जर्शन हीट ओफ एड्जर्शन जेह देखो एड्जर्शन क्या है जेखो दिहां से जोग इसको हम एंटल्पी ओफ एड्जर्शन भी कहते हैं ने वफ डर्श हीट आ любим 1957 अ जेखोए अपनुमब्स पता है कि जब एक एड्जर्शन होता है तोो हीट फोर्स होती है क्या क्यों इस पुर्पिर एड्जर्वेंट है इस परएडवेंट के मökभ एड्जर्वेंट के टान के सफ़िस मॉन इसे से कि आजए कि अज़र्ट करें तो क्या करेंगी इसते हैं कि इस आज़ में रहे हैं कि लेड़ेंगा था हुघ अज़ध किद्र से पूर फीजिकल एड्जॉशं जब फीजिकल एड्जॉशं गैस का होता है तो लो एनर्जी क्यों होती है लो एमॉंट आफ एनर्जी लो एनर्जी इस रिलीश्ट कम मात्रा में रिलीज होती है एक वाइंडरबाल फोर्स और फॉर्स बनते हैं और वाइंडरबाल फोर्स इस लिए लोग एमांट फीट एनर्जी रिलीज होगी और यह बताया हो गया है कि डेल्टा एच की जो वैलू आती है वह आती है लगभग 20 से 40 किलो जूल पर मोल के असपास कि इस त्रिफ कम एमांट में तो यह थे हमारे करेक्टरिस्टिक्स ऑफ फिजिकल एड्जोफ्ट्स अब लेते हम कैमिकल एड्जोफ्ट्रिक्स इसके कैमिकल के करेक्टरिस्टिक्स ऑफ करेक्टरिस्टिक्स ऑफ इसको ध्यान से जरा देखो है इस पैसिफिक्स मतलब केमिकल एड्जोफ्ट्रिक्स हाइली इस पैसिफिक्स होता है वो कैसे समझें इसको और फिजिकल एड्जोफ्ट्स ऑफ कि अगर हमने कोई एड्जोफ्ट्रिक्स का मतलब क्या है दो इसमें पता गया है कि अगर हमने कोई एड्जोफ्ट्रिक्स अगर अगर ये गैस के मॉलिकूल इस एड्जोफ्ट्रिक्स के मॉलिकूल के साथ में केमिकल बॉंड बनाने की पॉसिबिल्टी रखते हैं यानि chemical bonding करें यह दिये गैस के molecules इस surface के molecules के साथ में कुछ reaction वगरा कर लें या chemical bonding कर लें सबी यह gas इसकी surface पर जाकर एर्जर्व होगी chemical ही आंजर वाइस नहीं होगी ठीक है नहीं अब यह बता गया है कि कि आपने अगर कोई solid observant प्रोवाइड कर दिया solid observant को प्रोवाइड कर दिया आपने और उस पर आपने कोई भी गैस उस पर डाली तो क्या सबी gases का किसी given solid observant पर chemical absorption पॉसिबिल है नहीं वो कब पॉसिबिल है जब यह gas के molecules इस solid observant की surface के molecules के साथ में strong chemical bond बराने की possibility रखेंगे तब ही हाँ पर chemical absorption सब्सक्राइड के साथ में chemical reaction करें जैसे मैं आपको बताईता हूँ कि अगर मैं एक iron का एक टुकड़ा लेता हूँ iron का टुकड़ा राइट या कोई metal ले रहा हूँ मैं जदी iron ले लो या फिर मैं कोई भी metal ले लोगा और उसकी surface पर आप oxygen gas छोड़ो तो आपको पता है हर metal oxygen के साथ में chemical reaction कर सकती है जिसे iron का पीस मैंने डाला तो iron के पीस पर अगर oxygen gas डालता हूँ तो oxygen gas जो होती हो iron की surface पर जाकर oxide की layer form कर लेगी नि और oxide बना लेगी और oxide कब बना सकती है जब या oxygen gas इसके surface के molecules या atoms के साथ में कुछ chemical reaction करें कुछ chemical burn बनाए तब ही हाँ पर oxide का formation होगा सब्दा गया अब मैंने इसकी जगे कोई और gas छोड़ दी जैसे मैंने carbon dioxide gas छोड़ दी iron की surface पर क्या carbon dioxide का iron की surface अगर chemical absorption possible है नहीं क्योंकि CO2 gas जोगी वो iron के साथ chemical reaction ही नहीं करें और जब तक chemical reaction नहीं होगी तब तक कोई chemical absorption नहीं होगा मतल़ यह है इसका कि सारी गैसिस जो होती है कुछी given adsor Kid के साथ में chemical reaction नहीं करती है कुछ ही gases कर सकती है reaction नाइड? इसलिए highly specific होता है यानि कि जो reaction कर ले एड्जर्वेंट के साथ उसका केमिकल एड्जर्वेंट होगा और जो रियक्शन ना करेंगी उसका केमिकल एड्जर्वेंट नहीं होगा है यहां पर मैंने को ट्रांजिशन मैटल वगर से आयरन है या क्रोमियम है या फिर हमारे पास में वैनेडियम है या मैगनीज है तो उसके साथ में हाइड्राइड फॉर्मिशन कर लेती है अगर मैं इनके लावा कोई और गयस ला रहा हूं ला रहा हूं नहीं होता है तो दूसरा ऑड्युसर जो बता था जिसजश च्रिटिकल टेंपचर हायर होगा इसका जिस गैस का क्लिटिकल टेमपचर हायर होगा उस गैस का एड्रिवर्सिबल नेचर इसका chemicalileri क्यों होता है, क्यों होता है? क्यूनकि यहांपा जो gas के molecule हैं और surface के molecule हैं उनके between एक strong chemical bond बन जाता है और जैसे इस ट्रोंग केमिकल बनेगा, वहाँ पाक तुन तेक नया प्रोडक्ट बन जाएगा, और जब नया प्रोडक्ट बन गया हुआ, तो वहाँ पर उस एड्जरवेट को सर्फेस से हटाना या डीजर्व करना पॉसिबिल नहीं है, इसलिए कह सकते हैं कि इर्रिवर्सि हो जाती है, तो वहाँ से फिर उस गैस को डीजर्व करना बहुत पॉसिबिल नहीं है, इसलिए कह सकते हैं हम इर्रिवर्सिबिल नेशर का होगा, फोर्थ है इसका हाई एन्थेल्पी ऑफ एड्जर्व्शन, बिल्कु सही बात है, आपको पता अगर जो केमिकल में हमेशा स्ट्रोंग केमिकल बॉन्ड बनता है, और स्ट्रोंग केमिकल बॉन्ड बनेगा, तो हाई एमांट ऑफ हीट एन्जर्वी रिलीज होगी, इसलिए कह सकते हैं हाईली एन्थेल्पी ऑफ एड्जर्व्शन रखता है केमिकल, यानि इसकी ते वैलो होती है बॉन्ड बनेगा, उत्री जादे हीट रिलीज होगी, तो हाई स्पेस्फिक नेचर अफ एड्जर्वेट, इर्रिवर्स बिल नेचर और हाई एन्थेल्पी ऑफ एड्जर्शन इसके करेक्टरिस्टिक फीचर से लॉट करो, तो डिफरेंस बेन फिजिकल एंड केमिकल एड में दो डिफरेंस है, तीन डिफरेंस बताओ, तो आप मैंने साथ डिफरेंस लिए आपको सामने में ने, इनके वारी मित्रुआ समझे वैसे तो समझा दिया, मैंने करेक्टरिस्टिक्स औफ फीजिकल एड्जर्शन और केमिकल एड़ॉसन और केमिकल बॉन्ड से केरियाउ यह रिवसिम्ल होता है इसमें लोग हीफन्हं ऒॉफ होती है मतली हीट यहां फ्यार अगरज़ुस लीजलेफिल आगर करने perimeter तो यह बता गया कि टैंपरचर बढ़ाने से हमेशा एक्षिक रड़ोस्ट डिक्रीज होगा इसमें क्या होगा हाई टैंपरचर इस सब्सक्राइबर क्योंकि इस ट्रॉंग केमिकल बनाना पड़ेगा तो इसमें नो एक्टिवेशन एनर्जी यह क्या इसमें एक्टिवेशन एक्टिवेशन एक्टिवेशन आमांट्न होगा एक्टिवेशन ऑगों हो जब कर दरा है ह क्टिवेशन नहीं होती क्यों आता है यहां पर क्या होता है जाकर दोन अगला देखो यह डिफ्राइंस कुछ नहीं है दोना सेम ही है कि सर्फेस एरिया बढ़ाओगे एड्जोर्वेंट का तो केमिकल एड्जोसमी बढ़ है और फिजिकली बढ़ेगा दोने बढ़ेंगे इसनों नॉट कर लो इसे इतना अगया का अब वह अग्रोज्वेश एर्ट चौन अइसोप्षय यह का चीज इसको तरह समझे में यह यह जो अधर ट्रय। है वो क्या है कि दो में आपको बताया था कि सोल होता है वह और किस पर डिलेट करता है कि representing आप टाल इबेंड करता है दीपैंड करता है इस सब्सक्राल के filing होता यानि प्रैसर जासे से बादे चार वएसे वैसे एडोस्टन इंक्रीज होगा तो यहां पर सायंटिस्ते प्रुजुर्म रिज उन्हों ने एक जास खेचा और मैं आपको यह बताए उसने खिANT करन को समझा तो उन्होंने करब मनां क plastics करन हमाना दो पाइंटिटिटी ली हैं इऩ एक अपन एम एक प्रेशा और एक सुपन एम क्या है मेरे पीयारे बच्चों मतातुँ मैं आपको extent of adsorption variation of amount of gas adsorption यानि कि x upon m क्या है अपर ध्यान दे सुनोंगे इसको बोलते हैं extent of adsorption क्यों बोलते हैं extent of adsorption यानि कितना adsorption हो रहा है कितना adsorption हो रहा है जिसमें x क्या है इसमें amount of gas adsorption amount of gas adsorption यानि जो gas adsorb हो रही है किसी solid surface पर उसकी amount है यह और m-cast में unit mass of adsorbent unit mass of adsorbent यानि जो भी आप adsorbent ले रहे हो इसे adsorbent आप charcoal ले रहे हो या फिर silica gel ले रहे हो या alumina gel ले रहे हो कोई साभी adsorbent ले रहे हो उसका unit mass ले रहे हो यानि इसे 1 gram ले रहे हो तो इसकी amount क्या रहे हैं फिक्स रहे घुर्गर आपने एक बार में की माउंट जोगी बढ़ती रहेगी तो यहां पर एम की मेलू है आपकी वन ग्राम और यहां पर गैस क्या रही है हमारी एक्स की एक्स ग्राम आ रही है यहांपर क्या हो रहा है कि जैसे की की मात्र बढ़ेगी एक्सट रहेगा तो कैसे क्या सकते हैं कि एक्स वाई एम टोटल इंक्रीज सब्सक्षाब आप देखो की सुरूंद्रलित ने क्या किया आपको पता है तो आपको पता है टेंपरचर चेंज होने से भी गेस के एड्जोसन पर इफेक्ट पड़ता है तो अगेस गेस में स्काइड प्रेश्ट के विट्वीन की परफेक्ट रिलेशन लेना है तो मुझे तीसरा में फैक्टर आपको दिखां गआ एक तो दिखांगा आइसो थर्म एक दिखांगा आइसो बार मतला जिसे प्रेश्ट को रखके टेंपरचर और एकस वाइंक के तो मैं यह देखूंगा कि अभी क्या रहा है यहां पर नहीं कि बाणः कि यहां पर अभी क्या है जी रो जैसे मैंने प्रेसर बढ़ाया वैसे विएसे आप देखो इस लिन लाइन चलती चली जारी यह यहां पर प्रेश्र इतना है राइट इतना हो गया यह सब पला यहां नहीं पर सब्सक्राइब तो एक्सपॉन एम बढ़ रहा है तो एक्सफंट एम और बढ़ रहा है इदर प्रैसर बढ़ भन आई इस एक्सपॉन एम इंक्रीज को समय पारें यो सको देखो और प्रेसर और बढ़ाया हमने अभड़ हो गया है अब अमेरे प्रेशर और बढ़ाया यहां पर लेया है अब जितना ही प्रेंसर पर हम आगे हम इतना है छिस प्रेशर पर एस अकोन एम, चेंज ना हो, याArgs or sir, चेंज ना हो, उसको कहते है, saturation pressure, है साईचूरीशन प्रेसर, इसे क्यों आया है, मैं आपको पहले इस बता है इस बात को, कि देखो, जीसे मेरे पास में हाँ का solid absorbent है, क्या है, solid absorbent है, right, ये के चीज है मेराDD σॉलिड absorbent है, जब मैंने प्रेसर लो रखा था यानि जब मैंने गैस के एड्जोर्ब करना सुरू किया था तब सर्फेस बहुत सारी अवेलिबल थी गैस के लिए तब प्रेसर मैंने दिया गैस का एड्जोर्शन होने लगा प्रेसर और बलाया, गेस के अट्जरॉसन और बलागया तो आप देख रहे हो जैसे जैसे प्रेसर बलाके जा रहे हो गेस तेई से एड्जर्व होती जा रही है लेकि एक समय ऐसा मी तो आएगा तो जब सारी गेस पूरी सर्फेस पर को अबड़ कर लेगी जैसे प्रैसर जैसे पूरी सर्फेस अकूपाइड हो जाई गैस के मॉल्यकूल्स के दौरा फिर उसके आगे कितने प्रैसर बढ़ाओ गैस के अडर्जोशन बिल्कुल नहीं हो आगे प्रेसर आपने लो रहा गैस के अडिर्शन होता रहा तेजसे पड़ गया तो इसमें फुला थो इस तरह से आरा कर दिये यह दिखारा यहां पर यह देख पा रहे हैं कि प्रैसर और एक सब्सक्राइब कि तरह से वेरीशन आ रहा है तो प्रैसर बढ़ाते रहने से गैस के अध्यूसर बचना चलए रहता है लेकि एक प्रैसर ऐसा आता है जहां पर गैस के अध्यूसर बिल्कुल नहीं होता उसको कहते से इस फ्रैसर प्रैसर इस अपन एम अप प्रैसर के बिट्वीन जो करब खींचे जाएगा कॉस्टेंट टेंपरिचर पर उसको कहा जाएगा क्या कहा जाएगा क्या कहा जाएगा अब जरा फिरूंड रिलिच ने एक मैथमेटिकल एक्स्प्रैसम भी दिया था एक्स अपॉन एम वर्सेज पी के बिट्वीन राइट तो उन्होंने बताया कि इस तरह साम इंडिकेट कर सकते हैं इसको एस अपॉन एम बेराबर के इन टू P की पावरा वान ऑपन टेंट का एब काष्टेंट है क्या है यह कोस्टेंट क्या होगा तो क्या हो जाएगा यानि कि फिर नहीं बढ़ेगा एक्स अपन है में ही फॉस्टेंट होगा अब ग्राफिंग दे सकते हो अब प्रेसर हमारा तो एक्स अपन में ग्रार एक्स अपॉल एंडिंत एक्स अपन एंडल एक्स अपन एंडिंक वैलुवन है एक्स अपन एंडर्ट्रि प्रचण पर जाएगा यानिकि पीजिए अगर्र इन्टो पीजिए कि यानि कि इस लिष्टे एक सब्सक्राइब बराबर के के इंटू पीडिटी पावर वाग यानि कि आपका प्रेसर के डार्ट लेकर प्रशन होगा एक्सपॉर्शन होगा कि इतनी वाशन माई सब कर तो यह कुशन भी याद रखने आपको कि इसी कुशन की पूछता है कि अगर आपको एक ग्राफ और भी है जो कि हम ले रहे हैं आइसो बार की रूप में जिसे मालोगी कहा गया है कि अगर हम प्रेसर कॉंस्टेंट लें एक फिस्ट प्रेसर फिक्स्ट लें तो कर्ब जो खिचे जाए वो कि कि इसकी बिटीवी चलेगा फिस्ट प्रेसर पर क्या होगा यहां से देखो यहां पर ले रहे हैं क्या तो टेंपरचर को चेंज करेंगे हम तो टेंपरचर होने से बताओ फुजी करेंडसन कैसे होगा तो अगर मैं ले रहा हूं यहांपर कि एक लेलिया मैंने 244 केल्विन एक लेलिया मैंने तो उपर की तरफ कर गया यहनिकि एक सपन एम ज़्यादा फिर आपने पर एक सब्द्राइब और पर बढ़ाया एक सपन एम कम गया इसका मत्रब यह कि अगर प्रेसर पॉस्टेंट रखते हैं तो कर जो होते हुँ नीचे चले आते हैं यह जैसे डाउंड़ होने रखते हैं इसका मतलब यह है कि temperature जैसे से बढ़ेगा वैसे वैसे आपका जो एड्जोस्टन का rate है वो डिक्रीज होता चले जाए आप देखो न लो टेंपर्टर में S upon M का कर्ब उपर है यानि कि एड्जोस्टन ज्याज़ा हो गया फिर temperature आपने बढ़ाया S upon M कर्ब नीचे आगया यानि कि एड्जोस्टन और कम हो गया तेंपर्टर और बढ़ाया आपने तो S upon M और कम हो गया यानि कि जैसे से आप टेंपर्टर बढ़ा रहे हो फिस्ट प्रेसर पर गेस को रखके वैसे मैसे एड्जोस्टन भी डिक्रीज हो रहा है हुआ कि मैं कि आप मिटा इसको तो तियाद रहने सो एड्जी प्रैसर कि हो और इंक्रीजिं टैंपरिचर पांगें से एड्जोस्टन क्या होता है डिक्रीज होता है कि कि इस तो प्रॉवलम किसी को जो हुआ गया अब देखो एक ग्राफ और है अगर हमें तो कैल्कुलेट अगर निकालना है तो कैसे निकालोगे आप स्लोप लेकर निकालोगे तो देखो आप कैसे अगरा निकालोगे तो कैसे डाएं से एस अपन एम बरावर के इंटुटी की पावर एं इसको आप कंसेटर करो कर लिए अ अब इसका आप दोंग साइट वो भी क्यालोग यहां पीटों कर सुना में पूल्णमें कौन सा कर लोग के यहां तो कर डूर्ब है नहीं हुमारा वह ह log x upon m versus log p log p graph कभी-कभी examiner क्या होता है कि इस कर्व को ड्रो कर्मा लेता है कि log x upon m versus log p के बिटेव ग्राफ खीचो तो कैसे खीचोगे आप पहले इस equation की जरीए आप इस equation को modify करोगे log लेकर taking log of both sides equation का कर्व लो अपने लिया log x upon m बराबर log k plus 1 upon n log p ठीक है इसको मैं एसे ले सकता है equation को log x y m बराबर इसको मैं अधर ले सकता हूं 1 upon n log p plus log k मैंसे ले सकता हूं इसको और लगा कर ठीक है इसी किशन में देखो क्या है यह यह किशन जो है हमारी पूरी y equal to mx plus mx plus c से match कर रही है y axis पर x upon m ले लिए log x upon m हमने और x axis पर ले लिए log p इसका intercept क्या होगा log k और slope क्या होगा आपका m यह तो slope है आपका slope of line ठीक है slope of line है राइट और यह क्या सी हमार इंटरसेप्ट है तो बस खीच लोग गिराव साफटा पड़े लिए यहां पर हमने क्या लिया log x upon m लिया ठीक है और इस एक्सिस पर क्या लिया log p लिया हमने एक्स एक्सिस y-axis ठीक है कोई दिखके लिए साथ किसी को आप देखो इस स्लोप कैसा आप पॉजिटिव में नेगेटिव में इस स्लोप एसका 1 upon m यह क्या स्लोप स्लोप किसमें पॉजिटिव में तो ऐसे चले लाइं इस तरह यह से अगर स्लोप आगर पॉजिटिव में तो उपर से निकालोगी यह चेह एंट्रसेप्ट निकालोगी थोड़ा सब्सक्राइब आपकर इंट्रसेट्प्त क्या सुग्या है किसी को और यह क्या होगा मारा स्नॉप यह वाना चुलोप जो होगा किसके लोग को ने स्यस्कित फिजिए निदेटर के आपण उनिदेट सब्सक्राइब करने के लिए नहीं आएगा बस लोग एक्स आपॉन एम वर्स लॉग पी कर्व खीचो यह फुरूं डिलिश्ट एडिशन आइसो थर्म है लोग एक्स आपॉन एम वर्स लॉग पी को प्रॉल्म यहात है किसी को कि नाट कर रहें है क्या किसी सॉलूशन में एडियॉशन हो सकता है किसी सॉलूशन में यहां से देखो एडियॉशन इन सॉलूशन इन मिसां है उसके लिए एक्वेशन की सब्सक्राइद करेंगी हम एक क्या लेंगे हम जहांते देखो तो एक क्या लेंगे हम X upon M के C की पावर 1 upon N क्या लेंगे C की पावर 1 upon N यहाँ पर C क्या है Equilibrium Concentration Equilibrium Concentration मतलब जब adsorption हो चुका होता है कंप्लेटली जब adsorption solution में हो चुका होता है कंप्लेटली तब का Concentration ही solution का Equilibrium Concentration यहाँ पर हम प्रेशर की जगे है Equilibrium Concentration टरम यूज करेंगे P की जगे अगर gas का adsorption solid करा रहे हो तो equation चलेगी X upon M प्रेशर के इंटू P की पावर बन अपना है पी लेंगे प्रेशर हुआ लेकिन जब solution में adsorption करा रहे हो तो P को replace करते हैंगे हम Equilibrium Concentration से यानि C से इसके क्या मतलब जिरा ध्यान से जगे को क्या हम किसी solution में adsorption करा सकते हैं जग करा सकते हैं इसके नहीं इससे कीघ्ग आउापकर आपको यहां पर लिए मैंने एक सॉलूट कर और यहां पर में पानी इसको मिला दिया है हम पानी और अभए यह danse मैं और आपका है देखो इसमें में एक satisf डालता हूं कि ड्लाठी मस ऑ बिल्युलिटमस को चैंज करता है तो बिल्युलिटमस लूँगा और यहां पर डुप किसी मालूँगा उसमें देखूंगा त्रॉंथ यहां प्यारे बच्छी ध्यान से सुनना कि इसमें मैं क्या करता हूं है ूश में थोड़ा सा चारकोल टाल देता हूँ चारकोल जो एक को एक आढ़र्ग्य modular quiz डालना के बाद में फिर में इसमें अगें बिलूर्टमस डालूगा कर दालो राप तो आप देखोगे जो ब्लू लिटमस का जो कलर चेंज हो रहा है वो उतनी तेजी से नहीं हो रहा है जितनी तेजी से चार्कॉर्ड डालने से पहले हो रहा था जला समझे इस बात को क्या बला मैंने कि जैसे मैंने इसमें चार्कॉर्ड डाला और फिर मैंने अगें ब्लू ल बिल्लकुल नहीं हो पाया वह बिल्विलिट मस्ट को क्या है राला ऀसमें तो क्या हुआ होगा पता आपको acetic acid के पार्टिकल्स हैं ये solid के पार्टिकल्स हैं वो charcoal की सतह पर किस पर charcoal की सतह पर adsorb हो गई होगे किस पर adsorb हो गई होगे कौन? Acetic acid के पार्टिकल्स charcoal की सतह पर adsorb हो गई होगे adsorb हो गई होगे जिससे की solution से सारा सारा acetic acid के particles हैं वह चारकुल की सतह पर लाकर एड्जर्ब होगे अब सॉलुशन के अंदर एसितिक आसिद नहीं बचा वह कहां पर हो चला गया एड्जर्ब होगे चारकुल की सतह पर इसलिए जब मैंने बिलुएटमस द्वारा डाला था तो वह उसका कलर चेंज नहीं होगा या बहुत ही ल उनक्राइब के लिटमस करेंद के चुछ कर स्सक्राइब के सबागए है जितना सर्क्राइब beneath you करन को चारकुल ढाला इक हम डेर्डाला तब तो कंसे तो अंटुन के कश्राई को चेंछ और को आ हुए यानि एक्स अपॉन एम बहुत तेई से फाट हो रहा था जामने चारकॉल नहीं डाला था इसमें चारकॉल नहीं डाला था तब एक्स अपॉन एम जो है जैसे आपने चारकॉल डाला इसमें सॉलुशन में राइट तो एक्सेट कहां होगे सतेहर पर जाका और बिल्टमस के करण रैड चेंज नहीं होबाया इसका मतलब यह होता है कि सॉलुशन के अंदर भी एड्जर्शन पॉसिबिल है और वह किस पे डिपेंट करता है कंसेंटर जाएगी सॉलुशन की वैसे वैसे एड्जर्शन भी डिग्री सब्सक्राइब होगा इसको हम इसी कुछ इस रूप में मिल सकते हैं लॉक को रूप में टेकिंग लॉग बोच साइट टेकिंग लॉग बोच साइट इस तरह से लोग एक्स अपॉन एम बराबर लॉग के पिलस वन अपॉन एंड लॉग सी इसको ऐसे विसकते हैं इसी कुछ लॉग की टर्म में कि अग्या है कि यहां पर सोलुशन के अंदर भी एड्जोसन हो जाता है और एड्जोशन जो हो तो यहीं बता दिया कि एक एड्जाम पर लेकर कि क्या सोलुशन के अंदर एड्जोसन पॉसिबिल है बिल्कुल है अगर आप कि सोलुशन में आप चार्कॉल डाल दो तो उस सारा सारा जो होता है सोलिट होता है उस सतर पर जाकर एड्जोशन रुजाता है और उसका बैरिफिकेशन था कि बिल्लिटमस के कलर चेंज नहीं हो पा रहा था ठीक है और दुद अब मैं चैकरें लास्ट फेज में जा रहा है कि पैला प्रहाया मैं आपको एड्जोस्टन के बार में काफी डिटेल में अब हम देरीजल बता इसका इसका सिकंड पार चैक्तर में चैक्ट्र हमारे चत्राइस हो जाएगा को लोट के बारे में तुरह जाने करें ले लोगा तो क्या होते हैं है कि क्या होते हैं है जिसमें क्या होता है इसमें वन सब्सक्राइब एक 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 अच्छली पार्टिकल्स ही कहांगे इसको साइज होता है वह कितना होता है इसका साइज रिंच होता है में हजार 20 मेठ एक 1Heart इसको कहते के कहते हैं को र 쓰 transmission कहते हैं जब भी इतने साइज की बात आएगी कि अगर किसी पार्टिकल का साइज एक एनेम से एक हजाल लैनोमेटर तक है तो वो समझ लोग को रेडर पार्टिकल मौझूद है क्या है को रेंच करते हैं और दूसरा होता मेरे प्याज़े डिस्पर्जन मीडियम क्या होता है डिस्पर सल्वेंट इन दोनों को मिक्स करके बनता है अपका जैसे हम सवलूशन बनाते हैं सलमा में येते हैं इस इकालियम słल्ट में डिस्पर्जन में यहनु धीrat पर्टिकल्स कुलो और किसमें डाल दो डिसपर्दरेम में डाल दोनगी क्षक्ट करने बन जाएगा को च्पटिकल्स बन जाएगा सब्सक्राइब करें इसके जिसमें पार्टिकल्स की मैं तो होता है यह बाले पार्टीक्र, इतने छोटे होते हैं उनको हम नकटड के नहीं देख सकते हैं पिर कि आता है हमारा कोलूइट कि इसके साइज रेंज होता वह एक नैनोमेटर से खजालनी में लिट्विल होता है यानि की बड़े पार्टिकल होते हैं थोड़े कोलूइट के ट्रू सवलिशन की कमपेंजन में तीसरे फॉर्श में आता है हमारा सस्पेंसल क्या और सब्सक्राइब थी सब्सक्राइब पार्टिकल के साइज के आधार पर तीन पार्स में डिवाइड़ किये जाते हैं ट्रू सॉलुशन, कोलोड एंड सस्पेंसर समझना आगया तो हम इस चप्टर में कोलोड के बारे में डिसकस करेंगे मुश्ट लिए प्रू सॉलुशन नहीं पढ़ेंगे नहीं हम सस्पेंसर पढ़ेंगे हम पढ़ेंगे सिर्फ कोलोड और कोलोड के वारे में ही डिसकसन चलेगा इतनी वासन माई सबके तो प्रावल्म हैं तक किसी को अब देखो कोलोड आपने देखे होंगे खाई भी है पीए भी है लेगे हमको पता नहीं है तुरी कोलोड से हो कुछ कोलोड से मैं एक्जाम्बिल देता हूं दूद आप रोज पीते हो दूद कोलोड है और देखो चीज बटर मक्खन ठीक है इसमोग क्लाउड ठीक है फॉग मिस्ट फॉग का रूप होता है यह सब क्या हमारे कोलेट्स होते हैं सब्मागिया यह नेचरली और करिंग कोलेट्स है और जी तुम्हारा वह है गम है स्टार्च है जी लेटिन है ठीक है इस सब क्या सेरिलोज है नाइलोन है पॉलिठीन है यह सब के सब हमारे कैतों कोलेट्स नेचर के होते हैं इनको सब को आप यूज करते हो कि सब्सक्राइब क्लासिफिकेशन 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 क्राइटरिया क्लासिफाइड करने के कैई क्राइटरिया होते हैं बड़ा जुब क्लासिफिकेशन कि कि या कह सकते हैं दिस्पर्स फेज के पार्टिकल के साइज के आधार पर क्लासिफाई करना कुलोड्स को किसके आधार पर दिस्पर्स फेज जिसको कुलोडर पार्टिकल्स भी कहते हैं कि साइज के आधार पर क्लासिफाई करना यह तीन टाइप क्यों होते हैं एक तो होते है हमारा मल्टी मॉलीकिलर कॉलोइट्स क्यों होते हैं मल्टी मॉलीकुलर कॉलोइट्स जो राइट और दोसरा मेंड़ा क्या होता है बताएं सो सीटउट्स टीन पार्ट्स में भिए कर देदा है किसके अधार पर को लेडर पार्टिकल या डिस्पर्स के पार्टिकल के साइज के बेस पर कि इसमें पार्टिकल के साइज कुछ और होगा इसमें पार्टिकल के साइज कुछ और होगा इसमें कुछ और पार्टिकल के साइज कुछ और होगा लेकिन होगा एक एनम से 1000 नाम से पता लग रहा है मल्टी मॉलीकुलर कोलोड्स क्या होते हैं जब छोटे छोटे पार्टिकल लार्ज नंबर में आपस में एग्रिगेट होकर मिलकर जुड़कर एक ऐसा पार्टिकल बनाएं बड़ा पार्टिकल जिसका साइज कोलेटर रेंज में आ जाए जब छोटे छोटे पार्टिकल स्मॉलर एटम्स यह स्मॉलर पार्टिकल एखटे होकर एग्रिगेट होकर एक ऐसा बिक पार्टिकल बनाएं जिसका साइज कोलेटर रेंज में आ जाए एक नैनोमेटर से ट् 76C Cat क्या है मल्टी मॉली कुड़ा कि इसमें मल्टी का मतलब मैं आ की यानि बहुत सारे के एग्रिगेशन से बनता है कि ऐसे मतले उसा है बहुत सारे पार्टिकल के एग्रिगेशन से बनता है कलेक्शन फॉर्ण वाइग्रिगेशन ओफ लार्ज नंबर ओफ लार्ज नंबर ओफ स्मॉलर पार्टिकल्स बहुत सारे पार्टिकल्स आपस में जब छोड़े बहुत सारे पार्टिकल्स आपस में एग्रिगेट हो जात होते हैं तो उनके एकटा होने से जो कोलेट बनता है कोलेट बनता है उस नहीं कहते हैं मल्टी मॉल्लीकुलर कोलेट कहते हैं एकजम्पल गोल्ड सोल सद्रइब का्यर कैसे होते हमारे कोलेट और इसलिवर सोल मिल्टी मॉलीकुलर कोलेट होते हैं इस तरह वह सारे पार्टिकल जब लाइज नमबर में आपस में घटा हुए अग्रिगेट हुए उन्होंने कॉल्डर पार्टिक गनाया उसके ही हम मल्कुलिकुलर कॉलोड्स तो प्रॉल्लम किसी को मेटाजैस को दूसरह देखो लेस्ट आफार मेक्रो मॉल्फॉलिप्र कॉलोट्स समय क्लाशी के सब्सक्राइब इसका मैक्रो मॉल्फॉलिप्र क्या होते हैं ये अर्स्प्रमाइब्स लाइक श्टार्च गम सेललोज प्रोटीन इटी सी वहां मतलब कुछ हमारे पास में नेचरल या मैनमेड कुछ ऐसे बगए मॉलीकुल्स होते हैं जिनका साइज और लेड़ी कोलेडर रेंज में होता है यानि कोलेडर नेचर के ही होते हैं बस उनको क्या तरना होता किसी डिस्टेवर डिस्पर्जन मेडियम जैसे वाटर वगरा में ड तरन्त आपका मैक्रो मॉलीकुलर कोलेडर नेचर के ही होते हैं बस इनको अधाना क्या बसको लोग और किसी को अब देखो जहां से सी पॉइंट एसोसियेटिड कोलेड्स कुमसा एसोसियेटिड कोलेड्स एसोसियेटिड कोलेड्स क्या होते हैं गहां सुनो आट नॉर्मल कंसेंट्रेशन नॉर्मल कंसेंट्रेशन पर ये एक इलेक्टरलाइट की तरह भीहव करते हैं यह ज़िए इज नॉर्मल एलेक्ट्रोलाइट नॉर्मल एलेक्ट्रोलाइट के तरह बहेव करते हैं बट एट गाइसपी कंसेंट्रेशन स्पैसी कंसेंट्रेशन and temperature they start to aggregate To form associated colleagues एक जिम को he can सब्सक्राइब जिसे हमारे पास में पानी है इसके अग्जाम्पल बहुत बढ़िया सोब मिसल्स उन्सी फूर एक्जाम्पल सोब मिसल्स और सोकी मिशिल थे ए इसमयां तो इसे पास पानी है यह न की सोप मेकनिजम का मेकनिजम बतां कैसे बनते हैं फिराल यह समझ लो आप सोप के मौलीकूल्स ले हो यह इस परिकार से का पानी है के है तो फिखोर के मॉलीकुल से यह तरह सेर्ज की हैड़ पर की निगीटिव चार्ज होता है ये बताँ में बाद被 doc at the जहां से देखो जब कंसेंट्रेशन हमारी नॉर्मल रहती है नॉर्मल कंसेंट्रेशन रहती है तो जो आपके पार्टिकल्स होते हैं वह एक नॉर्मल करते हैं मतला ऐसे तरह से पास करोगे क्योंकि जो सब्सक्राइब करने लगता है तो लो कंसेंट्रेशन पर वह क्या करते हैं नॉर्मल इलेक्ट्राइट की तरह बहेब करते हैं लेकिन जब इस पैसिक कंसेंट्रेशन आती है और एक टेंपरिश्र आता है तो वह एड्रिगेट होना सुरू हो जाते हैं यह इखट्टे होना सुरू हो जाते हैं और इस फैरिकली इखट्टा होकर क्या बना लेते हैं एसो मिसल कॉंसेंट्रेशन को क्रेटिकल मिसल कॉंसेंट्रेशन कहा घता है घ़र और उसको क्राफ्ट टेंपरिशर कहते हैं कि क्राफ्ट तेंपुरेशल कहा जाता है, थिक्षिया, तो ऐसे माग के चलो, CMC, थिक्षिया, CMC, यानि ऐसे माग के चलो, कि जब critical missile concentration पर तो होचता है स्वाप का solution, तो स्वाप के molecules होते हैं, वो spherically, spherically इखटा होना सुरू हो कि ह मिन कर आता हैं इसी कूष आप में कहा जाता है एक सब मीशिल्स में 100 ऑप के मॉलिकुल्स होते हैं आप ज़रे द्यान से देखो अगर हम यह कह रहे हैं कि मैं इसको कहते हैं अपस में खटा हुए और उन्होंने एक बना लिए जिसको कहते हैं लिए एक सपैस्फिक टैंपरचर की नहीं होती लेकिन एक सपैस्फिक कंसेंट्रेशन की नीड है और एक सपैस्पिक टैंपरचर की नीड है सपैस्पिक कंसेंट्रेशन टैंपरचर पर ही ऐसे एक एलेक्रैट की तरह बहें करेगा पूरा सौप का सॉलूसन लेकिन जैसे ही एक सं स्पैस्प्रेशन पहुंचेगी और क्रास टेंपरचर पर पहुंचेगा कोई सॉलूशन सौप का तो सौप के मॉलिकुल्स एग्रिगेट होना शुरू हो जाने इस ते रहे के लिए और इसका बड़ा पार्टिकल बनाएंगे जिसका साइज कोलोडर रेंज में आ जाएगा और उसी बने बिग पार्टिकल को ह क्याते हैं सोप माइसिल या क्या सकते एसोसेटिड कोलोड तो इसका ध्यान रखना इस पैसे कंसेंट्रिशन का रोल है जो अक्सर सौप का सौलूशन रीच कर लेता है और अब बतादू आपको सौप सौलूशन में मिसिल्स बन रही है ना बन रही है पता कैसे लेगा हमको आपका सौप का सौलूशन लेलो पानी के साथ हाथ पर और उसको जब आप सुरूव में देखते हो तो इतनी जल्दी उसमें फॉर्म्स नहीं बनते लेटर नहीं जाग नहीं बनते लेकि जैसे आप थोड़ते रगड़ते हो इस तरह से तो हमारे सौप के लैदर बनने लग बन रहे हैं सौप मिसिल्स के लिए जो कंसेंट्रेशन रेंज है वह है 10 पावर माइनस 4 से लेकर 10 की पार माइनस 3 मोल पर लिटर होती है कितनी यह इसकी सीएंसी होती है सौप सोलूशन के लिए किसके लिए सॉप सॉलुशन के लिए जो अक्सर रीची कर जाती है आफ्टर संटाइम है तो यह बहुत कम कंसेंट्रेशन में आ गया अब मैं आपको थोड़ा सा सॉप मिसिल्स बढ़ने का थोड़ा मेकनिजम समझा देता हूं ठीक है जहां से दीखो मेरे प्यार वच्चुू ये जिसे मेकनिजम ओफ सुर्ग मिसिल्स मेकनिजम ओफ यो फोरमिशन of soap missiles soap missiles बनने का mechanism क्या है कैसे बनती है soap missiles थोड़ा इसके बारे में जान गए हम देखो कैसे बनती है soap missiles देखो जैसे आपको मतादे हैं फिरे श्ट्रक्शर वाव लेते हैं जैसे हमारे पास की soap है इसका नाम है sodium styrate का नाम है sodium styrate एक kind of soap सोब ले लिया हमने इसता फॉर्मुला का सब्सक्राइब का फॉर्मुला है इसको सोब कहते हैं एक और सोब को सब्सक्राइब सारे सोब को सोडिम स्टेरिटनी का एक और सोब है यह यह वाला यह है क्या और और क्या है और आप पार्ट कैसा और पार्ट क्योंकि इसके इंदर के चीज़ प्रिजेंट है आएं प्रिजेंट है ठीक है तो इसको मैं ऐसे दिखा सकता हूं है इस पार्ट को एक बाट्रलाइन फॉर्मिलें की रूप में इस त्रे में इस त्रे से इस आइन के रूप में इस त्रे से इस पर नेगिटिव चार्ण दिखेंगे तो यह क्या हुआ आता है यह हुआ है जिसको तेल भी कहते हैं और यह हमारा एक तरह से आउनिक पार्ट क्या है आउनिक पार्ट यह तरह से हैं यह सोप का क्या है क्या है पानि में होता ही ऑट्वाइनिक पानिक हमारा कैसा है टारी है यह यह पानी एटरोफविक होता है यह पानी सॉल्यूबिल यह वायटर सब्सक्राइंग वैटर में खेंद के सब्सक्राइब जोता है गैसा और हाइट फविक के सब्सक्राइब गुद्टण यह था था यह 히ो तो प्रविल किसी को अब एक्चली क्या होता है जब सोप को पानी के साथ ले जाते हैं पाने में डालते हैं सोप को तो जो सोप के मॉलेकुल से वो फ्लॉट करते हैं सर्फेस पर इस तरह से जब सी एंसी नहीं पहुंची है सौप के मॉलेकिल फ्लॉट करते रहते है तुछन अगे पानी इससे पर इस तरह से Cat in ऑर्मल एलेक्ट्रोलाइंट सबस्गास। लेंगे साथ स्वाइड़न кुक टकु lattice करता है सल्डुशन गया कि इसकार फॉर requestο सब स्वाइड़न जो is return में इसको सबकिने स्वार्वनमर कुड़न वह इस तरह सो आट से एखटा होना सुरू हो जाते हैं और इना इसे आप जिसमें जो हैड्रोकार्म पार्ट है डाया और यह तो पास पास रहना पसंद करें गूर्ण करूब बोलते हैं शोप मिसिल जो कहते हैं सोप मिसिल तो CMC लेवल पर ही ये सोप मिसिल बनना शुरू होती है सब्सक्राइब गया इस बनाते हैं और एक सोप मिसिल में हंड्रेट सोप मॉलिकूल विए हैं कितने होते हैं सब्सक्राइब करें गया नियुक्तव irrigation किसी ओर पर अद्विए नियुक्त थे चैजने सब्सक्राइब गया है तार मिसिल सब्सक्राइब पेसे होटते हैं के नालिफर करिके इस बहुंत होरी है करता है यानि कि जो हमारे कपड़ों पर गंदगी लगी होती है उसको कैसे रिमूब करता है तो इसका भी देख लेते हैं थोड़ा समय करें जब हम बहुत इसी है समझ लोगे आप पासरी से देखो ध्यान से जैसे मेरे पास में हाँ पर एक पीस ऑफ किलो होता है कपना है कोई कि इस पर कोई ड्रॉप लगए है इस सक्का हमारे कपड़ों पर लग जाती है एक और कंप पर काला कला जम जाता है हमारे कफ्वह पर काला जम जाता है हमारी बोडि से पुछ ऑईली ग्रीशी मैट्रील निकलते रहता है और यह अब इसको रिमॉप करना कपडेंसे कैसे रि कि इसको सोप के सॉलुसर में डाल दो किसको कपड़े को आप अक्सर ऐसी करते क्पड़े दुनाई होती है तो सॉप के सॉलुसर में बनना फूरो लाएंगी और सॉक मिसिल्स इस तरह से कि इस अट्रोफ नेटो ये इन्हेन पॉता है वो घ्रिशी और प्रॉक यहमुतं लें ऐसका है और यूदि फ्र्लेय। पानीमें पानी होगा त्थान कि पानी की तरफ होगा और जोसका आओनी पार्ट होगा नितरा ओंद सादी तरह को जैसे आपने सब्सक्राइज को एसे पकाड़ लेती है और करने से जो सीत 1 पार्ण जो तो सब्सक्राइज को एसे पकड़ा लेती है में चाली 10 हो जैते तो इस तरह से क्या है और the hydro current part of suck missiles so missiles towards the towards the greasy or oily droplet greasy or poly droplet oily or greasy droplet के तरफ होता है और इसमें डिजॉल्व हो जाता है ठीक है नहीं वाइल जब की जो आनिक पार्थ होता है कौन सा जो आनिक पार्थ होता है वह कहां रहता है टुवर्स वाटर के तरह से लता है कि समझ मागया होगे तरह तो अब हाड़ो कार्ण पार्ट को जकर लेगा इस तरह से डिजॉल्व कर लेगा अपने अंदर और जैसे हमारी किसे राविंग बेटेंग सर्कुलेशन करेंगे क्लोथ को तंत यह अले डिली पर जाएगी और क्लोथ से रिमूव होकर अलग हो जाए इस तरह से सो अपने क्लेंजिंग अक्षन सो करता है सोब मेसल्स बनने लगते हैं और यह ग्रीशी ड्रॉप लैट को ऊपर और वैसे सोब मेसल्स बनने के वज़ए से ही यह को रूमूव कर देता है बढ़ाने इसको अब तो थर्ड ग्लास्पिक एसन हमारा ऑन दे बैसिजाए ओंगा बैसिधार सब्सेराी क्लासिधिकेशन आथ चला एक नावने पढ़ा है अब इस अधो इन ड्रेक्शन बिटीम इंटाट केंव बिटीम जिस्पर्स इस रइटीम के इल्ट्रक्शन की बेस पार। और यह मेरा इस पर्जन मेडियम है धीन ठीक है तो जैसे मैंने इस पर सेज के पार्टिकलर्स इन पार्टिकल को किसी घिसल्ब कर आया तो यहां पर एक bonding form होती है एक interaction setup होता है यान इस पर फेज ने डिस्पर्जन मीडियम के विटिमिन एक interaction setup होने लगता है अगर यह interaction बहुत तागत बहुत बहुत श्ट्रॉम नहीं यानि इस disperse phase ने dispersion medium के साथ में strong affinity दिखाई जुड़ने की, यानि उसकी तरफ attract होगे तीजी से, तो समझ लो, यहाँ पर एक particular type बोलेंगे इस colloid को फिर, बोलेंगे lyophilic colloid, अगर यहाँ पर dispersion medium पानी है तो इसको बोलेंगे colloid को hydrophilic colloid, और देखो जहां से अगर इस disperse phase एक dispersion medium के साथ में strong affinity नहीं दिखाई है, मतलब बहुर rarely उसके साथ में, hardly उसके साथ में जुड़ पा रहा है, यानि weak interaction सो कर रहा है, तो यह colloid होगा उसको लेंगे lyophobic, या hydrophobic colloid, समझा आ गया, तो यानि इसके इंट्रक्शन की बीज़ पर, दो प्रकारिक colloid होते हैं, एक hyd hydrophilic या lyophilic, एक होते है hydrophobic या lyophobic, समझा आ गया, hydrophilic और hydrophobic तब term use करेंगे, यहाँ पर dispersion medium क्या हो, पामी हो, तो इंट्रक्शन बीज़ सकता है, तो उसके base पर दो प्रकारिक colloid होते हैं, एक होते होते है, lyophilic, lyophilic, या प्रो लेंगे इसको hydrophilic, ठीक है, और दूसरा होता है, हमारा lyophobic या hydrophobic, lyophobic, या पर बो लेंगे इसको hydrophobic, को परावने हांते किसी को, अब इनके बारे में जाल देते हैं, lyophilic मतला, solvent, lyophilic का मतला, solvent, loving, जबेंग, क्या है, hyodrophilic का मतला, या लायोफिलिक का मतला,ован लिक्वылलविंग, लिक्वूड-लविंघन, coloreds, liquid longs, और हैं, क्या होंगे liquid heating, liquid heating, ठीक है, वह प्रावले वात थे किसी को, लिकुट लविंग लिकुट हीटिंग दो प्रकारें को लेट होते हैं किसके बेस पर इंट्रेक्शन के बेस पर आप अब जहां से देखो बिदा दूसको कि यहां पर मैं डिफ्राइंस के रूप में ले रहा हूं दोनों को दोनों में डिफ्राइंस जातर पूछा लाता है और इस टेबिल बहुत इंपोटेंट हैं उन् gekommen कोशन को उसी से बन जाते हैं कैस्कश मुल्ण करों लाओंव्स क्या होते हैं लाओफली multif über difference कि रहां है देख योप कर लेख ताब को इन्यफ्रिक वडिश्र में और देखते रहेंगे इसको तो उसे भौन बाई city mathematically ग्र ब मिक्सिंग के दुआरा कि लायोपो भॉर्ण को यह लिपिड हेटिंग क्या होते हैं लिकुड हेटिंग यह दुजाता है कि आसानी से डिज्वल्ब कर रही है यह दूसरा क्या है इसमें डिफरेंस होता है विट्यून होगा इडिभर्स। युट्विण के साथ में i-thing hem सभी we experiment होने के साहिए लग्षोर्म का इडिस परण इंट्रेक्शन होगा मुठ्विण के साथ में कर अछह इनौन वे जुड़ने कThese से यह फ़र्म होते तो आसली से फॉर्म नहीं हो पाते हैं यह कैसे होते हैं तो कोलेट्स इस्टेवल ही होता है कि अगर आपने किसी कोलेट को रख दिया तो ऐसा नहीं होगा को उसके कोलेटर पार्टिकल अपना आपसे नीचे सैटल हो जाएंगे इससे टू सॉलुशन होता है अब बनाया आपन तो अपने आपसे नीचे सैटल हो जाएंगे तो कह सकते हैं कि स्डीट स्डीट की तरह को रख भी सिटेवल सब्सटेंस होता है कि मैं au obsessed के बात करें इह की इस्टेबिल्टी में डिफरेंस होता है क्या होता है कि कुलिडर पार्टिकल्टीकल्स टोटे हों ज्ञादा इस्टिबल होते हैं कि इस लिए कि ज्ञादे स्टेबिल्टी उसके अंदर होती है क्या होता है जिसकी वैसे क्या होता है वह आसनी से नीचे सैटल हो सकते हैं नीचे बैठ सकते हैं और दूसरी बात क्या है क्या होता है सैटलिंग डाउन और नीचे बैठ जाना सेटल हो जाना उसको कहते हैं हम जैसे आपने किसी सेंड को या चौक पानी में डाल दो और कुछ दिर बात देखो कि सेंड और चौक जो ते नीचे बैठ जाती है अपना सही और पानी ऊपर रहे जाता इस तरह से बोल रह तो इसमें क्या होता है कि जो आपके लायोफिली कोलीट होते हैं वह आसनी से कोगवलेटर नहीं होते इस पर नहीं होता है कि वीडियम को चोड़कर नीचे आसनी से सटाल नहीं हो पाता रह जब लिए हम इसे जाते है죠 शरा कशनी हो जाते हैं फोधेंसे दूश्य बार के मेरी में और समझ रोगा जाता है दो जैसे की से बनाया कैसे बनाया जा इखे उसको किसी dispersion medium में dissolve करा दिया और आपका एक complete liophilic colid बन गया अब क्या करना चाहरे हो मालो आपने liophilic colid को dispersion medium से separate कर दिया किसी तरह से separation कर दिया उसका लाइफिलिक colid को अलग कर दिया dispersion medium को अलग कर दिया separation हो गया अब दोवारा अगर उनको mix करोगे आपस में तो सिंपल mixing के दुवारा ही कोलेट बना लेंगे अगे मनला एक बार अगर अगर आपने disperse phase को disperse medium से separate कर दिया अलग कर दिया तो दुवारा अगर उनको remix करोगे तो सेम कोलेट फर्म हो जाएगा तो इसके इसलिए कहते हैं कि रिवर्सिबल करेक्टर होता है इनका और यह क्या होता है इस रिवर्सिबल का मतलब आपने लाइव फ़वी कोलेट फर्म कर लिया है अगर आप डिसपर्ड सेज को disperse medium से separate कर दो कर दो आप separate फिर दुवारा उन इस से सेम कोलेट कभी फर्म नहीं हो सकता क्योंकि लाइव फॉबिक है एक ही बार बड़ी मुश्किल में बने हैं दूसरी बार तो बहुत चांसे कम रहें बहुत सारे हैं जैसे कि स्टार्ट सोल है प्रोटीन का सोल है यह सब लाइव फिलिक होते हैं सेलिलोज का कोलेड है लाइव फॉबिक कोलेड जैसे की गोल्ड का सोल है सल्फर का सोल है आर्समिक सल्फाइड का सोल है यह इसको कुछ एक्जामसिल से को प्रोडम नौट करो इसे कि सब्सक्राइब है जैसे का सब्सक्राइब हुब कि सब्सक्राइब हो उसमें जिस्टेट में हो सकते हैं तो इस फिजिकल स्टेट के बेज पर को क्लासिफाइड करना फिजिकल स्टेट के बेज पर को अठ टाइप के होते हैं यह रहे टाइप फॉलेट वन टू त्री फॉर फाइप इस फिजिकल स्टेट के बेज पर को क्लासिफाइड करो इनके नाम लिख दो पूरा टेबिल मत बनाओ पर टाइप लिख दो राइप पहले समझ लो इसको पूरा अच्छे तरह यह से लिखो इस टेबिल को याद करने बहुत आसान है कैसे तीजित पर्स शेज वरिंधोने शॉरलेटी हवाइप लिकड लिकड लृकुड लिकड टीभी पर सुरञईब 我s दिया दुप आता है तीजित संसलिप CAR भ्रीप्ट हाई तई कलिट में इस त्रष यस भी तपर्स को दोल रही सोल्इट ईसको बूलेना सॉल किया केते हैं उसको को कहते हैं इसके नगों नग लग रहते हैं अमूठी बढ़ां के सेथै उनको कहते जैंसा ता अगर इसपारिट में और अजर こ कहते हैं हम सोल क्या कहते हैं सोल matase Sosa College होता है जिस में डिश्पर्स तो होती होती है इस तो अर्दिम होता लेकिल उसको कहते सोल सोल के अग्जम्प्र है यह सोल主 disfr Command kamera अग्रा देखो की जिस बंक में डिश्पर्सलीड हो राइट, और डियुक्त से मीडियम तोत भी तो हुआ में मिक्स रहते हमसा आगला है हमारा जैल क्या है जैल जैल वह होता है जीस सेंक्ति हो लिक्विड हो और स्वाय डिस्पर्जाम पराइलों कियो उसको कहते हैं जैल घैल ते चीज बटर की सरा है थे नेच्ट है हमारा Aerosol तो यहां भी है यहां भी है लेकि फृफ्राइन्स है थोड़ा सा यह Aerosol कौन सा होता है जिसमें Dispersed Face क्या हो Liquid और Dispersed Medium क्या हो Gas उसको भी Aerosol ही कहते हैं लेकि example बतल जाएंगे इस महले थे Smith and this में चिया रहे आएंध फोग मिश्ट हैंड क्लावड इन वाले ऐरज्वोस में डिसपर्ज सेज क्या होगी लिक्वीड इस सब्सेम ही और तो 넣 बसलिख रएक में रिया प्रसट सिर्फी है है यहां पर लिकव CBS इसमें इसमें सबस्क्राइब करें गद्यार्वर होती यह नंसुनरों वालता है यह हमरे जिसमें इसको कहते हैं doctor जो हमारे मोटर साइकल की सीट होता है उसके अन्दरी फाइबताज है। जाग यह भीप्ट क्रीम क्या होती है जो केक पर क्रीम लगी होते हैं उसको भीप्ट क्रीम करते हैं आई होप आप समझे को होगा इसको नोट कर लो है तो है है मैंने अप्ना पूरा कंपीट कर दिए अम में लेकर चला हूं आपको प्रिप्रेशन ऑस लायोफाबी कोलोट्स को प्रिपएर करना तो मैं वातां सो जो होते हो थृ काइंड रिखिली निगे करने के आपके किताम में गिवन है एक तो chemical में जिसमें chemical reactions के दुवारा प्रश को बना जाएगा chemical reactions के दुवारा दूसरा आपका peptidation के दुवारा और तीसरा breadis arc method के दुवारा तो breadis arc method और जो peptidation method है यह physical methods होते हैं इन में कोई chemical reaction नहीं इस्तमाल कोती है लेकि जो chemical देखुए ले रहा हो राइव फॉबिक बनाने के लिए और यह क्यमिकल मैथस्ट में जो लाइव फॉबिक बनाई जाएंगे वह कैमिकल रियक्शन के द्वारा क्रिपेर की जाएंगे यहां आपको श्रीक्षे जवश्चाटिकन रेक्ष यूज़ कि जा लेगे हैं जैसे चार टाइप की रियाक्षान यूज़ कि यह ऑप है रिडक्षान आपको याद रखना है हमें चार टाइप के ईक तो बनाये हैं तो बनाय है है इसे फैरिक है रिकष्ट पहसाइड का सोल एक को तो आप कोई दिहान करते हैं कि आ इस से बना जाता है यानि कौनसी सुल्पार but कुछ आप सोबक करे रखन के दोरा नहां चानल होता er कि आपका फैरिक हाइट रॉकसाइड की स्पया कि ऑड़ार और कुछ इनके रियाक्टेंट देख लू इसे बनाने लिए क्या करोगे फैरिक लोड को पानी के साथ है रियाक्षाइड कर आद करें रियाक्षा गॉल्ड के लिया अपने गोल्ड के लिया और उसमें तो जो फॉर्मल ड्यहड हो इसको रिड्यूस कर देका इंटू गोल्ड गोल्ड सुल सेपरेट हो जाए लोग का ठीक है ऑक्सिडिशन के द्वारा हम बनाते हैं सल्फर डियक्सर गैस को यह स्टूएक्स को आपका से मिक्स कर देते हैं तो रेक्शन होगी इनमें और आपका डबल डिकंपूशन से कैसे बनेगा आर्सनी सिल्फाइट आपको क्या करना आर्सनी कोक्साइड उठाओ और इसमें एस्टू एस पास्ट कर दो तो आर्सनी सिल्फाइट को सूर्फ फर्म हो जाएगा नोट कर लो इसे ज़िए इंप्रट एंट अब दो नेश्ट है हमारा लाइओ फौहब बनाने का मेथन अर्क मेथन लेटिस आर्क मेथन से हम क्या बनाते हैं मैटल के को लोईट्स मैटल सोल्स बना जाते हैं इस मैथन से बना एक एक दो मैटल सूल जैसे कि गोल्ड का सूल बना रहे हों गोल्ड सूल थे सिल्वड स्थे Stars को बनाना चाहते हो से मेटल C चर्ए के लेगा अगर बनाना हो उसकी दो लिए यसे जैसे आपको गोल्ड का बैटरी से चोड़ दो एक बन जागा पॉजिटिव इसमें एक बन जागा नेगेटिव रोड क्लियर और दोनों को दोनों रोडों को आप किसी सूटेवर डिसपर्जन मेडियम जैसे पानी वगरा के अंदर डाल दो इस तरह से रोड को पानी में टुबो दो इस तरह समझा ग टुकड़ ताकि आइस को फानी को ठंडा बनाया रखेंगे अब क्या करते हैं प्यार बच्शों किमें रोड होती है बहुत ज्यादा ही जब प्रूडिज होगी आंपर दो इस तरह से होगा जब ऑप एलेक्टिसटी डालो ज़लो में तो ब्रूम्स दोनों आप्सपर के सचर्च करो गया करेके तो आप रख प्रिव होगी होगी यहां पर रख प्रिव आक्भ्र वनाईगा इस्पार्व पर इतनी ज्यादा हिप प्रडूस करा देगा इतरी जाद हीट मुल्डेकर फिरूर होने लगती है क्म लगती है वैसे तक लिक receptor में हिट ऑगे होगी ही इतनी जाता है कि सीदह वाग कि चलु कि जी यह सुरिंड से वेपर होने लगते है मैंटे रोड यह रोड हुने लगती है हाई हीट पार है यह इतनी अ Number रहा करती की में प्रोड़ जते इन और यहां पर क्या वज्छा था मैटल गैस इस्टेट माझा ने नोचिक एकर करेंगी पर की वो कन्डेंस होने लगेगी को नहीं रहे जों और कि मे emplemen कि मैट्र залकी जाएका किसे में आयारी के बहुत प्सक्राइब颜ेकर में Looking तो यहां पर बन जाएंगी इस प्रिकार से छोटे छोटे थोज पार्टिकल बन जांगे तो यह आपस में एग्रियेट होने लएंगे अग्रियेट होकर क्या बनाएंगे छोटे छोटे पार्टिकल बनाना शुरू करनेंगे इस तरह से मल्टी मॉल्लीकुल टाइक कर बनने लगेगा इस तरह से और यहां पर आपका गोल्ड फोल तैयार हुआ तो मैंटल की रोड में अपने पास पी और उनको टकर आयाइस परकार से तो मैटल की रोड वैपराइज होने लगी यानि की मैटल की मैटल सीधा पानी बहुत थंडा है उसके जब मैटल गैस है तो यहां पर मैटल पार्टिकल्स बनने लगते हैं जगे जगे पानी में बनने लगते हैं फिर उन पार्टिकल्स का herric दो अधार कि मैटलुट की अधार कि मैटल की आटर को कॉरेड़ में कर दिया किसमें कर कर दिया यह से मालते हैं तो जो बैरिस आर्ट के मैठर होता है एक तरह से किसी मैटल को को बैर नेचर को लिडर पार्टिकल में कंवर्ट करा देता है उसका प्रोसस यह है कि पहले जो मैटल की रॉड है वह जब उसके बिट्विन स्पार्क प्रोड्यूस के आग तो बहुत ज़िट प फिर वह पार्टिकल्स आपस में एग्रिगेट होना शुरू हो गए एक टाउन शुरू हो गए और उन्होंनों बने दें मल्टी मॉलिकुल को यानि की एक तरह से को जगे जगे नजर आ जाएंगे को पार्टिकल मेटल की इस तरह से पढ़े हुए इस तरह से हमारा पूरा एक मैटल की रॉड दो है तो कोड़ में चेंज हो गई प्रॉबम है तरह किसी को लाट करो इसे हेख अग्लें कि सब्सक्राइब तो प्रभ्ल में तो टीसरा मेथड है कुल्ड बनाने का वह प्याप्टाइशन है कि लिए प्याइब मिसे युँँद्ा यह कि कीसी कहते हैं हुआ जर्चलों कि यपि ट्रमाशेस जयो कर देबं है कि इसमय तया करते हैं कि ए तो प्रोसेस है यह ए अज़िश तो यह umas है फ्रेस्षस ली प्रेसिपटेट फ्रेस्ट्री ने लंख को थो प्रेसिप टेट को करते है कि यह स्फ्रेस्प्रीप्रिटीटे मैं इन तू कनवर्टिटी fluoride by adding by adding suitable electrolyte क्या मिलाएंगे उसमें suitable electrolyte मिलाए जाएगा suitable electrolyte जिसको कहेंगे हम क्या है टेप्टाइजंग एजेंट क्या बहुं है ठीक है तो तो सिंपाले बहुत आपके पास को freshly prepared precipitate है उसको आपके टेस्ट्व में डाल लिया किसमें टेस्ट्व में डाल लिया और उसमें एक electrolyte का सोलुशन डाल दिया उसमें यानि पैट्टाइजिंग एजन्ट कहेंगे उसको उसको डाल दिया उसको अलग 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 हो जाएंगे कि आपके पास में यह इसमें एक फ्रेसरी प्रिपार्ट रखा हुआ है क्या रखा होगा है इसके आपने अपने चीज़ बहुत कुछ होना चाहिए इसके पास तो जैसे आप इसमें डालोगे तो क्या होगा फैरिक राइड को प्लेट को प्लेट को पार्टिकल में डिकंपोच कर देगा एक तरह से प्रिमान के चलो कि आपका टेस्ट है इसके अंदर जगे जगे इस प्रिकार्ट से फैरिक हाइड्रक्साइड को पार्टिकल बन जाएंगे इस तरह से तो फैरिक आयंस गए और वह पीपीट पर जाकर क्या होगे इस अधर होगी क्या होगे एड्जर होगे इस तरह दे और उन्नों कि चार्ट डव्लक कर लिया प्राटिकल आपका अग्य मेरिक फैरिक हाइड्रक्साइड कि पार्टिकल है उन पर वह चार्ट डव्लप ओगा इस तरह से нул किसमें पीपीटी के अंदर की तो मॉलेकिल ऑनगे आधी तो सारे आइंस का इंस ही प्यपाइंस की बिजहीं होगा तो फिर हैस्टों साय आपका पूरा फैरिक हईट्रसाइट के रहे हैं वह अलग अलग पार्टिकल्स में ब्रेक हो जाएगा इसी को कहते मेरे क्यार पेश्च करना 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 नॉट कर लो इसे इंपोर्टा काफी कि अगर दो अगरेट्स अब मैं को प्रिपेर किया डिफर्ट इफ्रेंट मेथड देखा आपने और आपने देखा आपकेमिकल मैथड एपटाजीशन तो हमारी क्या थे यह प्रपरिपरेशन ऑफ क्याट डिफ्ली ने के तो अब उसको हम यूज करने से पहले को उसको सुद्ध करते यानि प्यूरिफाइड करते हैं उसकी सारे को ओनट अब पांस टुझेंट्र होते हैं स्टूयाइट्स पूरिफाइड करने के लिए Onu इस तरह से हम की सब्सक्राइब उसका है इसको संजे विता क्या होता है इसमाग होता है और यह मेथार हमारी बॉडी के इंदर भी होता है जो इसको इसमें बहुत सारी लाइटा को निकालने के लिए क्या करना पड़ता है और डायलैसिस हमारे ब्लेट के इंदर हो तो वो सारे को सुद्द कर देती है मंचंवना गया हमारे ब्लेट इंदर हमारी बॉड़ी के अंदर होता है तो यू इसे में in style क्या कि दा एक हम एक इस्तिकार से में मॉंभ्रेन करते हैं क्याइक चाहित करते हैं और नुच करते हैं आनिमल ब्लेडर यूजर कर सकते हैं यूजर कर सकते हैं राइट और सेलो को क्या कर सकते हैं अब इनमें खास क्या बात होती है पार्शमेंट पेपर और आनिमेंड ब्लेड ये तीन होती है इनका क्या होता दो हो इनकी जो वाल होती है सलफेस होती है उस पर बहुते चोटे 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 पोर्स होते हैं, माइक्रो पोर्स होते हैं, इतने चोटे पोर्स होते हैं कि हम उनको आँखों से नहीं देख सकते, इतने चोटे पोर्स होते हैं, इस की वाल पर, जिल्ले की वाल पर, मेंबरेन की वाल पर, तो इस वाल के पोर्स से होकर, भूटल पार्टिकल नहीं पास हो सक्ते लेकिं इंप्यृर्टेज पास हो जाती है क्या बता में कि इस मेंब्रेन के पॉर से होकर क्या पास हो सकता है के वद इंप्यृर्ट districts पास हो सकते हैं कोल्विद nós रफट वाहिए समझ मांगा सब्सक्राइब यंदर इसके साब कुछ इंप्यूर्टेज भी बहर कर निकलेंगी जहां से देखो अब क्या होता है यह पानी है बहरा पानी इस तरह से रंणिंग वाटर इदर से डालते हैं दर से निकलता जा रहा है होता क्या है कि जैसे ही आप के ना में इसको रंणिंग वाटर में रखते हो एनिम्ल मेंब्रेन को यानि ब्लेडर को या सेल फैन को या फिर पार्समेंट पेपर को आइट इसके दर रखते हो तो इसके अंदर जो होती है वो डिफूजन के दुवारा इसकी मेंब्रेन से पास आउट होने लगती है समना गया और रॉनिंग वाइटर से बहें कर वो दूर निकल जाती है और आपके लिग पार्टिकल्स होते हैं वो मेंब्रेन के अंदर ही रह जाते हैं सब्सक्राइब क्या हुआ था हमारा क् आठ यदिश इसे प्रॉससे इन विच इंक इंट इस एंपिर्टी पास आउट पास आउट फ्रॉम डिफीजेन लिपरिंग आंग कॉल्ड तेन या जाते हैं च्गहिंक बाइडिकल्ग दीफूजर एंदर अब को मैं और टिकल लेफट ब्हाइंड कि सब्सक्राइब और निधित्र लेफ्ट अबेश्ट इंगे अदर प्रोस्स होता है जिसमें इंगिरोटी जो होती है कि नोट कर लो इसे वह प्रोसेस होता है जिसमें की इंप्यूर्टी जो होती है वह मेंब्रेन से होकर डिफूजन के द्वारा बाहर निकलाती है और जो कॉलिडर पार्टिकल्स होते हो इसके अंदर ही रह रहते हैं इंप्यूर्टी निकल कर रॉनिंग वाटर से बहकर अलग कर लोग से डाइलासिस हैं सपस्पार यह पीडर राइप नेश्ट हमारा एक्ट्रो डाइलाइस इस क्या होता है जहां से देखें सेक्टरे आपका इलक्ट्रो यॉलाइक यॉपिंदे इन की तरह ही प्रोसेस होता है hani कि इलक्ट्रो ना इससी से इसमें क्या करते हैं कि हम के वें के डाइलएकिस इसे केरेट अउट मैं आया कि जब डाल्यसित करार जाता है रिंदर ईल्रक्तों फिल्ड उन्डर ट्रे फिल्ड यानिकी इल्यक्रिशिकी प्रजिश में है जैंकी इसको कहते हैं है अलॉफ ईसे-च्ञ कहते हैं को tota टा कि झसको डउट सब्सक्राइब आउट सब्सक्राइब आउट सब्सक्राइब इसको कब कराते हैं प्रोसेस को कौलेड़ में किसकी हो इसपीजबी इलेक्ट्र लाइट्स की हो अगर आपके पास में ऐसा इंप्पयॉर्ट्स हैं जिसके अंदर इलेक्ट्र लाइट्स की इंप्यृृति यहां तो हम उन हम हम इस चाहिक है उलक्तरय बिल्गुंपाइब करें जो सकता है कि हमने यह तो आ यहां पर एक मेंब्रेण में भरके लटका देते हैं रणिंग वाटर नहीं वाटर आउट और वाटर एंड ठीक है और इसमें इंपर इसकी है इस्पेशिली इलेक्टर लाइट्स की है तो अब इन इलेक्टर लाइटिक इंपर्टी को रिमूब करने कि लिए बैटर तरीका होता है कि एलेक्ट्रोड लगा के निकाल सकते हो उनको पॉजिटिव प्लेट दर लगा दी नेगेटिव प्लेट दर लगा दी तो क्या हुआ जब डालेसिस होगा तो इंपर्टीज पास आउट होने को जिस करेंगी और इलेक्ट्रिक फिल्ड भी लग रहा है तो यह इलेक्ट्रोड की इंपर्टीज है वह बहुत तीजी से निकलेंगी बहुत फास्ट रिमूब होंगी कोई इलेक्ट्रिक फिल्ड उसको की चलेगा बाहर को पौजिटिव आयंस की इंपर्टीज नेगेटीव एलेक्ट्रोड की तरब बहुत तरफ तरफ तई से खचेंगी और निगेटिव आयंस की इंपर्ट्रिक पौजिटीज पो elaborating चैजी एलेक्ड राखें हम कि सारी x elektror riv की इंपर्टीज को रिमूब नहीं करना सब्सक्राइब थोड़ी बहुत इसके अंदर रहने ज़रूरी होती है ताकि अपका इस्टेबलाइज रहे हैं अगर सारी इंपिरिटी तुम्हें बाहर निकाल लेना तो रिमेनिंग जो बचा हुआ असके अंदर प्योर वाला वह सारा सारा कोगुलेट हो जाएगा थोड़ी प्रोलॉंड इलेक्ट्रोडाइलाइसिस नहीं करेंगे वरना रिमेनिंग कोलेट आपको कोगुलेट हो जाएगा इसको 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 निकाल जाता है कि नौट करो इसको कि बढ़ा दो इसको कि हमारे ये क्या उल्टरा फेल्टरेशन् अगर मेरे पास में कोई और डिनरी फिल्टर पेपर हो जो आपने अपनी लेब में देखा होगा और डिनरी फिल्टर पेपर और फिल्टर पेपर की वाल पर पूर्स होते हैं वह इतने बड़े मतति की होते हैं इतने बड़े के होते हैं कि अगर इस फिलटर पेपर की कौन मनाका और रखें और और नो 돼सा हो बूढक्र को इसको इम्पयर थे हो इस cin게 मिषु freed जरुएं सामझ माई है या और यह ओरनारी फिल्टर पेपर आपका थी अगर इस स्वेपर को आप इस फिल्टर पेपर यह पर रखते हो त्यों तो इन जो युए की मिकल पार्टिकल्स दौनों इस इस और्डरिफ पेपर से पास आउट हो जाते हैं लाइव सफकर नियुक्त निकल पा रहे हैं इसका मतलब और फिल्टर पेपर तुम्हारा को प्राइट को पीरिफाइड नहीं कर सकता उसकी इंपिर पास हो जाते हैं तो क्या करें पड़ेगा कि हमें जो पूर है इसके और फिल्टर पेपर के इसके डाइमेटर को थोड़ा सा घटाना पड़ेगा ताकि इंप्यूर्टिस के पास हो जाए और पास नहीं और इसके करने के क्या करेंगे हम कि एक हमारे पास सोलिशन होता है थे फूर परसंट नेट्रो कि अलप इन एल्कोहल इतर एकफा इल्कोहल इतर में नाट्रोष परसमें बनाना हो 4 परसनट नाय्ट्रो शेलोड का सूलूशन एक हमके प्षॉल ग्राम लेंगे नाट्रोष और और 96 ग्राम लेलेंगे हम एलकोहर एथर का सुलुक्षन उसमें डालेंगे 4 ग्राम नायट्रोस तरक का बन जावा 4 परसंट नायट्रोस का सुलुक्षन इसको मैं यह प्यारे बच्चों कहते हैं इसको को अब भर लो किसमें के किसी की इंटर्यम में और इसमें आप फील्टर पेपर के कर अजंद कर गया और ऑर और आप प्रतु जोक का मत्रब कर ससका से करना लिया और तो करना के बाद में उसको फॉर्मल डिहाईट से ट्रीट कर तो तो आपका प्लिण राइट किसमे चुना तो लाता है राइट किसमे चुना जाता है वे इसमें इत्रा फिल्टर में Wex यहांभर 1973 में कबील सभाई हो जाता है कि अदिन हुआ और फिल्टर में जो है तूल का सबसरा पोर का सायज जोरता है व्लॉट साहरा frameworks साइज रेड्यूस्ट हो जाता है घट जाता है तो रेड्यूस्ट मतला छोटे-छोटे-फॉर्स ऑलते हैं ऐसे करके और सुष्ड़ जाते हैं च्छोट-छोटे यह बन जाता का नथा बसके से की हेल्प से आप क्या पर सकते हो और को पूरिफाइब कर सकते हो अब मैं कर अय आतलि मोगो अ Abram इंप्यर को लोइड तो केवल इंप्योटी पास होंगी को लोड पास नहीं हुआ तो अल्ट्रा फिल्ट्र की हल्प से जो फिल्ट्राशन करा जाता है को लेड़ को सुद्ध करने के लिए पुर्ट्राशन क्याते हैं की ぇीफिकेशन ए यह के क्या सकते हैं ए ए ए फिल्ट्रशन ऑफ इंप्योड फिल्ट्राशन और कैसे साच और पमधीन करना अम्हाँ करने के लिए इंप्याटी रिमूब करने के लिए एक स्पेसल टाइप और इतना चोटा हो जाता है कि इसको के पर पार्टिकर पास हो जाते हैं लेख क्रोटर के पार्टिकर पास नहीं होते हैं और आम नीचे निकलाते हैं सब्सक्राइब कर देते हैं और उसको वहार में कर देते हैं ताकि वह हाड हो जाए और वह बन जाता आपका अल्टा स्विल्टर कोई प्रव्लम किसी को यह तक की नॉट कर रहे हैं वीटाद इसको कि नौट करेंगे इनको बहुत इंपर्टेंट है एक दो कोश्चन ज़रूर्ट कोश्चन से हर साल पूछे जा रहे हैं इनको एक ही करके मैं डिसकस कर लेता हूं प्राउन यदे रहा हूं ब्राउन यदे मोशन आपने बारोजी में पढ़ा होगा ब्राउन यद्मोशन कहां पढ़ा होगा बताओ ब्राउनियन मोशन पढ़ होगा अपने पॉलेंड ग्रेंज में किसमें पॉलेंड ग्रेंज में समझ मागें ब्राउनियन मोशन जिस परकार से पॉलेंड ग्रेंज के अंदर ब्राउनियन मोशन होता है जिग जैग मोशन टियोरी में रिगती होती है उसी परकार से कोलेडर प एसे एसे लिया इसको बोलते हम रेंडम और जिग्जग मोशन जिग्जग मोशन और को लेडल पार्टिकल्स को लेडल पार्टिकल्स अको इसको ब्राउन मोशन केते हैं यानि कि अगर मैं एक कंटेनर में कोलेडल सॉलुशन ले लूँ और उनके अंदर पार्टिकल्स के मोशन को देखूं किसी अल्ट्रा पावर्फुल माईक्रोसकोप से राइट तो मैं क्या देखूंगा मैं यह देखूंगा कि जो को रेंड तो इस टाइपई नोसम्स होती है रेंडब उसको कहा गया ब्राउनी चली के सब्सक्राइब गर्म करते हैं तो सब्सक्राइब ब्राउनी मोशन करते हैं अगर वह बसे मौशन जो आती है कुछ वजह से आती है इसका कार क्या है क्या स्का तो कॉज में आया है इसका कॉज है मेरे प्यारे बच्चो को ओडर पार्टिकल एस्प्रियांश चिर्ट करते हैं क्या फिल करते हैं लिग्या मैं आगा अनुगरेश्ट को लिजन्स क्या करते हैं या इन पर अलबिलेंस को लिजन्स लगते हैं इसके लगते हैं डिसपर्जन मीडियम के ओप कि इसके चारतरद डिस परजन मेडियं में मुलेकुल से कैसी अन्विल्स को पर इधर तकर जाएर तेज लग गई फाइस प्र कार से एक पर्टिकल्स पेन character पर जो चारतरद नेट से तो एसा होने से जो और पार्टिकल है वह लगाता अपनी मोस्टको जिग जग बना देता है क्योंकि उस पर उन्भी लेज़्ट कोलुज़न्स होते हैं को डिया पार्टिकल पर इसलिए वह जिग जग मोसं का रूप ले देता है यानि ब्राउन मोशन को रोप ले लेता है नॉट करो से इंपर्टेंट बहुत यह आपसे पूर्सकता भून मोशन क्या है तो करन बताओ नॉट करो इसस को अ नेस्ट अ एंचर प्रपर्टी हमारी टेंडल सब्सक्राइए तिंडल इफेक्ट दिखा हुआ अपनों अब्जर्ब क्या होगा दिखो अपने रूम में डार्ट अधिरा कर लो कमरे में और वहां पर एक दिवार में जो रोसन दाल लगा होता जंग लगा होता जंग बिंडो लगी होकी उसको खोलना तो आप देखोगे जिग रोसनी आती है इस परिकार से अंधेरे कमरे में तो उसका बीम गुजरता दिखाया देता है आप सिनेमा हॉल में करी मूवी देखने के यह हो पर क्या देख्ते हो जब डार्ट हौल होता पूरा सिनेमा होई जो डार्क होता अंदेरा तो आपके ऊपर से लाइट गुजरती दिखाई देती है प्रोजेक्टर से आती ही पीछे से प्रोजेक्टर से लाइट आती है तो उसकी बीम लाइट के आपको गुजरती दिखाई देती है अब उपर दो इस तरहे से प्रोजेक्टर से जो लाइट लाइक निकलते हुए उसका राष्टा हम को पाथ उसका दिखाई देता है अब कौरे में आप बाइक चलाते हो तो बाइक की जो लाइक होती है वो कोरे से पास ही दिखा देती है बिल्कुल तो इस सारे फनॉम्ना जो बताए है मैंने सब तिंडल इफेक्ट के सुंगरा के लिए आपको दिखा है इसलिए वो तिंडल इफेक्ट दिखा रहा है हवा के अंदर होता है वह देश्ट वगईरा होती है इस लिए टिंडल इफेक्ट दिखाती है तो एरोसोल, फॉग वगयरा जो होते हैं, जब कोलोट से लाइट पास होती है, तो उसका पास दिखाई देता है, पास क्यों दिखाई देता है, इसको समझे आँ, पहले टिटने एट की ड मेंट की डेफेनिशन ये है, कि वेल, एक बीम ओफ लाइट इस पास दू तू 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 जब Collider से पास किया जाता है किसको बीम of Light को धन क्या होता है धन Collider Particle जो होते हैं Collider Particle जो होते हैं वो Butter Codeald कर देते हैं Light को कह घर देते हैs cater फ्हहला देते हैं स्केटर नो कर देते हैं Scatter light Due to which जिसकी वेरे से Due to which जिसकी वेले से लाइट का पाथ होता है वो दिखाई देने लगता है ऐसा लगता है कि हमको लाइट गुज़र रही है जब लाइट की स्कैटरिंग होगी तो उसका पाथ दिखाई देगा राइट इसी को कहते हैं क्या कहते हैं जब एक लाइट की बीम को हम किसी कोलेट से पास करते हैं तो कोलेट पार्टिकल जो होते हैं वो लाइट को स्कैटर कर देते हैं कि जिसकी से इस स्केर्टिंग कि वाग्तलाय में दिखाई जहने लगता है स्केर्टरिंगा लगता है कि यहां से यहां से लाउट एक पार्टिकल अंदर जाएगी इस प्रकार से अंदर जाएगी तो कोई लाउड-पार्टिकल में टक्राई लाइटी दो इसका तो जब यह फैले की लाइट यानि एक चीज़ समझाए आप कि लाइट का पाथ है वो क्यों दिख रहा है हमको क्योंकि उसके नदर पार्ट का दिखने लगते हैं इसलिए हमको वो चीज ऐसा लगता है कि इस पाथ लाइट का दिखाई दिरा है दो कोई भी चीज है जब तक लाइट का रिफ्लेक्शन नहीं होगा बाट इसकेटरिंग नहीं होगी कोई भी चीज दिखाई नहीं दे सकती सब्सक्राइब अब जैसे हमारी बॉड़ी है हम अपनी बॉड़ी कब देख पाएंगे जह हमारी बॉड़ी से लाइट टकर आए और उसकी स्केटरिंग हो ता हम दिखाई देगी यह चीज इसकेटर लाइट को स्केटर कर देते हैं जिससे कि लाइट है जो हमारी आँखों पर पहुंचती है तो हमको क्या दिखाई देखाई देंगे किसमें उस सोलुशन के अंदर जब पार्टिकल नेजर आएंगे तो हमको लगेगा कि लाइट का रास्ता गुजब रहा है एक लाइट पार्टिकल से तो पार्टिकल ये सकैटरिंग कर देते हैं जिससे कि को और पार्टिकल उस पूरे पास में हमको दिखाई देने रखते हैं जहां जांग भी कॉल्टिकल होंगे हुंको तो हमको ऐसा लगेगा कि लाइट की या बीम पास्वारी है इस तरह Cecilie ऐसे लाइंट केसे लाइट और? है। Lenksla तो हमें उस लाइट की पाथ में कुछ छोड़चुडच पतले-पतले से हमको डिस्ट पार्टिकल में नेतराते हैं तो डिस्ट पार्टिकल कौलल टिकल्क नाय को उन्हों ने कि लाइट कोई इस्पेटर क्यों कर रहे हैं यानि टिंडल इफेट क्यों दिखा रहे हैं कि समझना गया इसका रिजन क्या है इसका रिजन मैं लिए था हूं कॉज इसका size of particles, size of collaborate particles, δो रिजन है इसके, size of collateral particles Clooney particle को size होता है रएट incorporate particle का size जो होता है वो larger होता है क्यों होता है larger than लाइट की बेवलेंद से ज्यादा होता है और ज्यादा भी होगा चाहिए अगर पार्टिकल का साइज लाइट की बेवलेंद के बरावर यह लाइट की बेवलेंद से जागा है किसी पार्टिकल का साइज तो हेंडर परसेंट वो इस करेगा लाइट को यह टेंडर एफेक्ट दिखाईगा तो एक्ट्री होता ही है कि अधाइक वह लाइट लाइंस entraris rThe light भी जी सब्सक्राइब लाइट की लाइट से जाड़ होता है कि संब्सक्राइब लाइट की रिंज तुमने धेखियोकी कितनी होती है में विजींव लाटा होती है कि हूं कितनी होती है जाले 300 सो नैनोमिंटर से साथ सो पचास या तक होती है एक सबसेंटर होती है और क्होंड़ का साइट कितरा होता है कि वन से 1000 तक होता है तो 1000 तक होती है और यह पार्टिकल का साइज जो है वो किसे लाइट की बेवलेंज से भी जादा हो रहता है इसलिए हमेशा को ना पार्टिकल लाइट को सकते हैं समझ में आगे सकते हैं पहला सकते हैं समझ में आ गया इतना में और दूसरे रीजिट क्या है है तो एक ची और सुरह खुड़ा सकत्त। तो शॉलिशन वह होता है तो शॉलिशन के अंदर भी पार्टिकल्स होते हैं तुस जैसे कि आपने देखा होगा सुगर का पाणी में इस सॉलुशन, यह सिस सॉल्ट का पानी में सॉलुशन, यह सब तुस होते हैं। क्योंकि बहुत ही चोटा होता है और कितना चोटा होता है पर कितना चोटा होता पता को पार्टिकल का साइज में आपको बदाया था और एक नाइनोमेटर से फी छोटे पार्टिकल होते है अब हमें क्या बोला था लैट तब ही सकैटर होगी जब उसका साइज ऑगा पार्टिकल का वह बिजीवी लैट की बेवलेंग से जाना हो या उसके बराबर हो आप विजीवी लैट के रेंज है साज साड़े तीन से लाइट को पार्टिकल को निकल जाएगा जब तक हम उसको लाइट को यह उन पार्टिकल को देखी नहीं पाएंगे लाइट को सकेटर नहीं कर रहा है इस में लाइट के भी होड्य लाइट के लिकशनेगींगी्ण तो यह चोटा है दिखेंगे और पार्टिकल को नि दिख रा है पार्टिकल है कि इस के नहीं नहीं कर पार्ट की नहीं से जादा होता है इसलिकिया इस ढ Easter काया है मंझे नहीं सब्सक्राइब और डॉसरी बादा रिफ recognize इंडेक्स रिफ्रेक्टिव इंडेट्स आसा है इसका कुझा इसका ड्रेक्टिव से कि मैं मुझेए पूर्ट याव भी तरा समय कि Sum कि आए बादम ऐसक다Est है। इसको रिफ्रक्टिव एक रिफिर अन्य नेक्स अन्यומ क्यों रिफ्रक्टिव इनग्स बिफ्रक्टिपंपर खाज कचिटर शीम तेंडिंग शीम बार मिंड्यियों कर। दिस पार useful शीम नख रहें है है यह दुफरेंट है दुफरेंट है डिफरेंट वेलू और देफ्रेंट रटा है इंगड़ेटर एक्सटेंट इंगड़ेटर एक्सटेंट है है मतनल इसका यह है कि जो Chun she with devicesmont इंडेक्स होता है वह बहुत ज्यादा डिफ्रेंट होता है दूसरे से डिफ्रेंट में डिफ्रेंट में रखता रहता है यह याadem कि इसके से कर पाऊ गया कि कुल्डर पार्टिकल या फिस्पर्जन मीडियम कर रहा है पता कैसे नहीं पता नहीं पाएगा ना अगर दोनों को रिफ्रेक्टिव इंडेक्स सेम हुआ यह थोड़ा सा डिफ्रेंस हुआ तो आप जजी नहीं कर पाऊगी इस्कैटर कौन कर गया ला वन तब ही हमको पता लाएगा कि एक्टुली क्ली पार्टिकल ही जाट को इसके तोरों नौट पर उन्फे ह है कि और वह था यह हमारी चाहום को जर तो हम को थोड़ा से मताओं कि जो कोड़िद काया सोते हैं को अटते हैं को होते हैं को बार्टिकल जो होते हैं कि आल्वे सकेड़ी आल बेश're पार्टिकल पर चार्ज केरी होता है आइधर इन पॉजिटिव और नेगेटिव या तो इन पर नेगेटिव चार्ज होगा या फिर उन पर पॉजिटिव चार्ज होगा यानि पॉजिटिव चार्ज जरूर होगा या तो पॉजिटिव या फिर नेगेटिव समझ मागया जैस पॉसीटिव कोलोड का होगे अगार हमारा को नेगेटिव कोलिड है यह वाला इस पर नेगेटिव होगा इस तरह से तो के ने कुझ न कुछ जरूर होता है और ता पॉसितिव यह पर निक इसी आधार पर यह दो होते हैं पॉसिटिव चार्ज को रुड़ेट्स नेगटिव चार्ज को रुड़ेट्स आपसे डायरटर लिए एजाम्पल पूछ सकता है कि दो पॉसितिव को लोड़ के नाम बत हों तो आपको याद करने के में तो होते हैं हैं जैसे की यह सब हमारे हमारे हमंब हमारे कीरिया सब्सक्राइब होता है कि अब नेगेटिब रिचाइब को देखो मैंतर सोल जैसे गोल्ड का सोल सिल्वर का सोल प्लेटिनुम का सोल कैड्मियं सलफाइड सी डी एस एड़ और सनिक सॉल्फाइड एस टो एस्टी एस तरी एटीज होते हैं तब पॉजितिव कोलेट और नेगेटिव कोलेट यह दो अब मैं आगली प्रॉपर्टी में आगल बताऊंगा कि भाईया इन को रड़ा पार्टिकल पर चार्ज आया कैसे कि सब्सक्राइब इसके वारे मैं आपको समझा को हुआ है मिटा तो इसको देश्च कैसे आता निवा कि तो दो ऊसे में इस सब्सक्राइब इसका है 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 ऑर अफ चार्ट और जीन कि आप चार्ट आप ऑन को लिडा पार्टिकल्स अगहिए है कि और पार्टिकल पर चार्ट कैसे डवुप होता है है ठीक आ independence है चाहें तो इसके लिए मेटा एक चीज़ है मैं का पुरिण्ट है रिख्शन यह निस सोब आयन खोल सोब्स बाइन अ ये थोरी के नाम है कि इसके नाम किया है प्रिफरेंशियल एड्शर्शन ओफ औफ अग्यंस यह थोरी है की यह थोरी आपको एस्प्रेंड करेंगी Ayam कि कुलेनर पर्टिकल पर चार्ज डबल अप हुआ चार्ज का ओरिजिन कैसे हुआ चार्ज कैसी आया सब्सक्राइब करना गया क्या नाम स्थोरी का है प्रिफ्रेंशियन एड्जोर्शन ओफ आइंस अब जड़ा ज्यार से पेरे प्यारे वच्छों सब्सक्राइब लोग इसको समझेंगे कुछ एक्जाम्प्रिस के जलिए ठीक है नहीं हमें कोलेटर बनाएंगे फिल्स कोलेट प्रिफ्रि cifi सब्रिफ्रिस अधिए अवसक्राइब ही कर सब्सक्राइब कर शानी कोलेटरर बनाएंगे वच्छ आजाम्पी तस समिधए और कर खका है। के सिर्फे ने घंपते kole छार्ट के और गरिये कशनल करने असरे लगे बान ही, या या मों है, इसे क्या है है हमने क्या है, कशनल करनल का पहनीत क्या ठीक बहुत कर सोल्युशन लिया और मैंने इस में इसको आड़ किया मैंने इसमें सब्सक्राइबomo तो किा बले जए हां से ने वटम का सुलिशन दिया राइट और इसको मिला दिया मैंने potassium iodide के solution एकसे से ठीक है जैसे मैंने यहां पर ले लिए 10 ml silver iodide के लिए और इसको ले लिए 100 ml potassium iodide का solution कोई किसी को दोनों में reaction हुई double displacement क्या बना होगा एजी सिल्वर मैंटर चलेगा आई के साथ और के चलेगा एनुत्री के साथ क्या बनेगा सिल्वर iodide का एक प्रेसिब्टेट बनेगा और बनेगा मिला potassium nitrate का solution किसका कोटेसम नाइट्रेट का solution के अनुत्री का यह जो है वो एक कोलेडर रेंज का पार्टिकल है किसका कोलेडर रेंज का पार्टिकल है किसका अब ध्यां से देखो जिना कि दस एमेल एजी एनुत्री ने दस एमेल के साथ करेक्शन करी होगी इससे बना हुए दस एमेल एजी आई और दस एमेल आपका प्रटेश्चीं आइटरेट संब्द में उब भूंखे एमेल क्या रहे गुआ ऊंड रहे गाए हुगा अंड रियाक्टित रह गया होगा अ क्लेता Christmas आप यह कुणश्यवल अब गंव एमेल अनुट रहें सघ्चीं के इन्स एइंस और किसका आइट का सब्सक्राइब गिए आयोडाइट जे बच गया है न कि राइट उसके अंदर पोटीशिम आयोडाइट गया है तो जैसे ही एज़िया का पॉर्म होगा तो एक्सक्रामें कि आइट के पास में राइट उसमें से बचा हुआ नाइंटी एमेल की आई है उसमें होंगे पोटेशन के आयोडायट के आयन तो यह क्या करेंगा इजी आई यहां से कुछ कूमन आयन को किसको कूमन आयन को अपनी सर्फेस पर एड्जॉर्ब करा देगा सुलीया बस एक चीछ के ध्यान रफशाना तो आयन एड्चॉर्ब होंगा कर वह एक्ष्स से एक्सेस वाले में ही तो बचेवा होगा तो जो बच गया है या कि आई 90 ml तो उस बचे हुए कियाई में जो पोटेशियम के आउड़ाइट के आएंस हैं उन आईनों का उन आउनों का एडजोर्शन होगा इसकी सर्फेस पार और कौन से आएंक एडजोर्शन होगा जो एजी आई मी मौझूद हो यहां पर मौझूद हो यहां पर इतनी पार समझना गई आउनों का आई जाएगा और इसकी सर्फेस पर क्या हुझा यहां इस तो इसके आए जिए जाएकर आइज यहां पार्टिकल पार्टिकल एडजोर्व होंगे जाकर कर देपोसित को मीट आकर त्रंक इस पाटिकल को क्या मिल जाएगा चार्ज मिल जाएगा और चार्ज कैसा मिलेगा इसको नेगेटिव एक तरह से आपका नेगेटिव ली चार्ज को बनके तयार होगा सिल्वर आयोडाइट का समझ मां गया अब जब ध्यान से देखो यहां प कियागा जया क्या या क्या क्यों चैनल गया कि ऊस्थ लियर कहते हैं कि फूल्च के या के ऐपफू यह तना गया है अब भगा और क्या एक बात एक काम और होगा जब पटेस्म आयां से देख वह एक जबात र्म लेंगे इस टर्च नेगेटिव चार्ज की लिए रहे यह प लेगे तब मतल सबक्राइन येंच और को लिए बना देगा को तरह अंद्र वाले लेयर जो कि इस पॉल्ड पार्टिकलब को टच करने डायक्ट र謹री और मन Supra दो लेयर मन जाती है इसको का देख बज़ा रहा इसे क्या दो लेयर बन जाती है फिक्स्ट लेयर एंड डिफूष्ट लेयर इतनी मात समय माई कि अब कौन सा कोलेड बन जाता है नेगेटिव कोलेड बन गया यह तो आप से कूशन पूशेगा बनाकर क्या कूशेगा कि जब सिल्वर नायटरिट के सोल्उशन को आपने एकसेस के आई में डाना तो तो वो कैसा बना होगा नेगेटिव यह पोजितिव तो आपको ध्यार रखना है कि इसका जस्टिफिकेशन कैसे करोगा नेगेटिव बने पॉजिटिव बनेगा तो आप जैसे एजी आई का कोलेटर पार्टी पर बना लो राइट समझ मा गया फिर इस एक्सेस वाले में और यहां पर कॉलेटर पार्टी के बना है उसमें कॉमन आयन ढूलो कौन सा है अगर यहां पर कॉमन आयन इस सॉलूशन में जो एक्सेस मात्रा में है नेगेटिव आयन है कॉमन तो नेगेटिव आयन ही एर्जर्व होगा और अगर पॉजिटिव आयन कॉमन होता तो पॉजिटिव आयन हो जाता उसकी वैसे चार्ट डिसाइड होता कि नेगेटिव आया य से चलेघ!.. प्यारर बच्चो, कि इस वार मेरे सिलीवघ से देख एक्ससे अमॉन्ट में। जहां से देखें इसको केरे क्या कर रहा हूं, के लि Calendar यहां में लिमिटेड मैं एक तरह से लिमिटिंग कर दोछ धे हैं अब डिसाइड करना कि पॉसिटिव कोलिट बनेगा नेविटिव बनेगा नहां से लिए हमने फिर दोड़र को होई एज़ी चलेगा आई के साथ और पॉटिशन चलेगा नाइटरेट के साथ क्या बनेगा अगें को अगया पार्टिकल बन गया और यहां पर क्या बना कि अब इस पर आयन जमा होंगे आयन कहां से आंगे जो एक्सेस एमॉंट में सोलुसन लिया है उसी का आयन आएगा आप जरा द्याहां से देखो इसमें और इसमें कॉमन आयन कौन सा है इसमें क्या हुआ जिसे मालों ही 10 ml था यह 100 ml है तो 90 ml अंड्रेक्टिट वच गया होगा अंड्रेक्टिट राइट उस 90 ml अंड्रेक्टिट में क्या प्रजेंट होंगे सिल्वर आयन और नाइट्रेट का आयन सब्सक्राइब अब मैंने बताया था आपको जो पार्टिकल बन जाएगा तो उसकी पर आयन सके लैयर जमा हो जाएगी डीपोजिट ऊजाएगी य्बपन की लिए डीप्रफ हो जो मेडियम स में यह कौन से ही है है कुं सब्साब है यह चिकलाइब की लिए जम्मीड स्वाइण है इसमें पहले एक्सस क्या था किया ही था तो कॉमन आयन इसमें तूरे पर किस्में और इसमें प्रिक kया, प्रेलude को जात व हम जा था तो इस तरह डिसाइड करना आपको चार्ज बस आपको देख लेना कि एक्सिस में कौन है उसके कॉमन आयन अट्जर्ब करा दो कॉमन आयन आपके नेगेटिव बन सकता है उसके साथ से चार्ज पता लग जाएगा ठीक है तो कैसा बना यह पॉजिटिव बना पॉजिटिव बना और नीची का बना था नेगेटिव बना नायट्रेट की आयन भी आकर इस पर ट्रेक्ट होंगे और दूसरी लेयर बना लेंगे इस तरह मेरी प्यारे बच्चों आयंस का एव्जर्शन होता है कुलिणर पार्टिकल की सर्फेस पर जिसके ऐसे पर चार्ट डबल अप होता है आई होप यू विल बी अंडर्श्टेंट नॉट करो इसे अब दोको मेरी प्यारे बच्चों होप ampere जिटा प्टैंशीं क्या होती है जिसको हम कि- एक्रोकाइनेटिक प्टैंशाल भी कहा जाता है कि के चीज़ी पैज्चींद फिलय अद् holiness की ठा mortar लेयर को चप्रू दोकित शन दोक techniques होगा उसको कहते हैं जीतब फोटेंशाल के बोला मेंने ने 어때 पोटेंशेल टाइट डिफ्रेंश ए डिफ्रेंश shift बोटेंशे बीजिए डिफ्रेंश बीइन हो इसको कहते हैं हम क्या जीतिब प्रेंश वका मेंचल पर यता जाता है कोश्टन है कि यह पडम कर लेना को जीटर पोटेंसियल कहां और डिफिस्ट लेयर रिलेफिनय। वहसी कहतugen जीटर पोटेंसियल फ्रैंस休 कि यहां पर एक यूशेब की ट्यूब ले लिए कि लास की समझा गया जहां से देवों और आपने इसमें कि एक को लट भर दिया का भर दिया को रोड बतिया अजहां से आपने हैं यहां से आपने आपने में परीकल अधर। और यहां पर प्यारे बच्चों आपने लगा लिए इलेक्ट्रोड नेगेटिव एक्ट्रोड एंड पॉजिटिव एलेक्ट्रोड दो एलेक्ट्रोड आपने हैं फ्रेंट होता है फ्रेंट इस पर ये यह जिए पॉजिटिव एक्ट्रोड रहर है जो मैरे प्यारे बच्चों जैसे ही आप इस इन इलेक्ट्रोड की एंग से इस को एक्टिक्टिसिति प्रॉइड करोगे तो क्या अब दिन्वार्ट करोंगे कि जह कोरें पार्टिकल्स है अन्लिकों इस पर दो मिडियन नहीं के वर फिल्ट को वह किसी एक प्रटिकुलर के तर्म मूग करने लगते हैं या तो मुप करेंगे समझना आगिया सो इसी को कहा रहा था इल्क्रोर्ण yang किया ऑना एक वन्हें सब्सक्राइब मुमेंज बॉमेंड आफ को अक्वैनल पार्टिकल्स घुर्ट पार्टिकल्स कि तू एक पर्टिकुलर एल्प्ट्रोड पर्टिकुलर एल्लेक्ट्रोड यानि इलक्ट्रिक फिल्ड के इंफ्लाइंस में कुर्टर्ल पार्टिकलोंगा मौव करना किसी एक पार्टिकुलर इलक्तुर्ड की तरह उसी मौवमेंट कहा जाता इलक्तुर फोरसेस क्या करते हैं यहां पर कोगुलिट हो जाते हैं इस तरह से है डिश्टार्ज हो जाते हैं और डिसपर्जिश मेडिया विचार होई पड़ा रहता है उसमें तो सो कहते हैं तो अखसर कोगुर्डल्र प्रॉशन के इंदर पाई जाती है है राइट कि अन्मा गया इससे क्या फाग हुआ है डिस एक्स्परीमेंट जिर्थlerde कहें और करें ही कि इस प्रपरटी काने सु गार्मस डिस अन इस रस été इस नहाख है से जाज़ Richter नितिकल में चार्ज ओन को रटल पार्टेकल है को रर साज national सनिक star nat li कराश कर लाब्याών की तरफ और पार्टिकल का मौनें पर रहता है इसते पता लेगराए उन पर चार्ल act कैसा है यह पता लग जाए तो चार्ज है या नहीं इसकर पता लग जाए वह चार्ज कौन सा है नेगेटिव है पोजिटिव है वह पता लोग जाए तो बहुत यह अच्छा एक्स्पेरिमेंट है कर लिघ cabbage कृणर जेया हुआ जाया को दुढ़नो कि पर ऊसी क्या capital तो इस फंद मिटेयोबं यह कृद्य को यहत्तर में पता है यह जिस पर सब्सक्राइब क्या होता है इसका इसका अब ध्यान से बाहर बने विटीम आफ यहीं पर समझाएगा सब्सक्क्राइब कि लीग्रीं ऑंस में हुआ एश आपने पड़ाव और कि कैसी केते हैं Osmosis क्या होता बताओ Moment of Moment of a solvent Moment of solvent From Lower concentration Lower concentration To higher concentration Lower concentration to Higher concentration Through SPM Through SPM Semi-permeable membrane के through Lower concentration High concentration की तरफ Solvent का movement होना उसको कहते है Osmosis कहते है Osmosis कहते है Right अब Electro Osmosis क्या है कि अगर Osmosis Carry Out किया जा रहा है Under Electric Field तो उसको बोलते हैं Electro Osmosis क्या क्याते है Electro Osmosis अब वह होता कैसे Electro Osmosis जहां से देखो यहां पर मैं क्या कर रहा हूँ यहां पर मैं यह कर देता हूँ मेरे प्यार बच्चों दर ध्यान से सुनना यहां पर मैंने भर देख को रूइट Disperson Medium भी इसमें और Disposed Phase भी है Disposed Phase के Particle को हम Collider Particle सी कहते हैं यहां पर Collider Particle भर हो है यहां पर लगा दी मैंने SPM क्या लगा दी सेमी पर्वियमें मेंब्रेल लगा दी इसके बीच ने फिट कर दी हां पर यह क्या लगी SPM लग गई यहां पर इलक्तरिल फिट लगाए रहो क्या दर्वासन दश्री हो जो पिर आघ वहां फ मांन की तो किस के तरब मोग कर राच चाहें तो यहां पर पवर्प्र ना did06 लुगा से यहां अलला का के लिए और यहां पर इकट्टा हो गया जो आब यहां से देखो कि इस SPM सेमिक पर्मेंबर्म एक ऐसी मेंबरेन होती है जो बलबले पार्टिकल को पास नहीं होने देगी लेकि छोटे-छोटे पार्टिकल को पास होने देगी यानि ऐसा मांच के चलो कि दिस्पर्जन मेडियम तर पास होगा SPM से लेकिन को लेडर पार्टिकल पास नहीं होगा तो क्या हो राधिया से दिखो जैसे आप लगा हुए तो इस साइड के जो को लेडर पार्टिकल्स है SPM के इस साइड वाले वह भाई है नेगेटिव एलेक्टरोड की तरह मूप करना जा रहे हैं तो यहां से चलते हुए इस साइड आ रहे हैं और जैसी SPM के पास आए तो अब यह नहीं गुज़र रहे हैं वह बहुत ही छोटा है तो यह कोशिश तो कर रहे हैं यहां पर इखट्टे हो गया आकर यहां पर थे सब अब SPM के आस्पा जागा इखट्टे होगी बहुत सारे इखट्टे होगी अब भज्या उनको राष्टर नहीं मिट रहा है SPM से गुज़र में का तो यहीं पर विचाले सारे इखट्टे भूजांगे तो क्या होगा कि इस साइड जो है जादा कंसेंट्रसन हो जाएगी दो होगी है SPM से पास नहीं हो पा रहे है तो वहां पर जटका त्म निकल नहीं कुछ कर रहे हैं लेकिं निकल नहीं पा रहे है यहां पर इखट्टे होने की वैसे यहां पर कंसेंट्रसन बहुत ज़्यादा हो गया इस एरिया में solution के अंदर और इधर concentration क्या होगा कम हो गया तब क्या होगा पता है अब है यह concentration इधर higher इधर lower हो गया तो dispersal medium जो होगा कौन dispersal medium होगा वह opposite direction move करने लगेगा ऐसे करते हैं कुछ dispersal medium तो पास हो सकता है SPM से तो जैसे concentration साइट बढ़ेगी और इस साइट कम होगी त्रंट ही क्या होगा डिस परदन मीडियूम के molecule इस SPM से बुज़रती हूँ इस साइड आजाए लाए तो मैंने क्या बोला अंडर एलेक्ट्रिक फिल्ड ही तो हो रहा है अंडर एलेक्ट्रिक फिल्ड डिस परदन मीडियूम का यह शोलमेट का domu से पास होना इसी को कहते हैं लेक्ट्र हो स्मसेज osmosis of osmosis of dispersion medium dispersion medium under electric field osmosis of dispersion medium through through a membrane or spm here through spm is called electro osmosis is called electro osmosis the problem is not the issue the next property is coagulation of precipitation the process of settling down the process of settling down of colloidal particles colloidal particles is called coagulation coagulation या इसको ऐसे कह सकते हैं और separation of separation of पार्टिकल्स फ्रों मेट्या यानि कि अगर हम डिशपर्जend मेड्यान को परद सेज को सक्षेश बदरार को अगर कर देते हैं सेपरियुट कुलिडर पार्टिकल्स फ्रोंौ डिश परद मेड्यान फ्रों। इसी को भी हम गॉगुलेशन कहते हैं। कि यानि अगर आपने किसी भी तरीखे से कोडिनल पार्टिकल को डिसपर्जन मिडियम से सेपरेट कर दिया ना कर दिया तो प्रोसु कहते को अधर करना यह प्रैसिप्टेशन करना सब्सक्षा आप जरने मुझे बताओ थुला सा कि कि को आगोरिशन किसका आसान होगा लायोफुलिक का ये लायोफॉबिक का तो हमने बता नहीं हो जाता है सब्सक्राइब क्यां तो यहां पर मैं ले रहा हूं कि सबसे पहले कि आप करा हूँ कैसे है समय जवागा अगर में चो जब करना है तो तरीका है तो किसका है कि क्यों करने का तष्ट करने का सब सब्सक्राइब किसका किसका अ यह लाइक किसका लाइफ़ामिक कोडूर्ट सका लाइफ़ामिक कोलूर्ट सका घ्राइब सिंप एक चीजा थिए कि लायफ़ामिक कोरईड हो जो हम कराते हैं कि तो कॉऊग्लिशन कराने का बेस क्या होता है किया हो रूब में को समझने की तो लिसी यह इसे लोग आपको यहां पार हमने कोड़ी ले दिया क्या प्रें को अगर आधा अगल जन्हें को होता है प्राइब है कि सारे क्यों यहां सार्च बहुत अगर टीन होता है और यहां पर है किसके मौली कुली तो हो क्या रहा है यहां पर यहां पर क्या हुगा इंट्रेक्षण है स्मीज में तो यहां पर क्या होता है कि इंट्रiex 2020 होते हैं जिसको सोलेशन कहते हैं कि एक सोल वेशन ऑसे इंटिशन मेनि नान yen सब्सक्रद मिडियान। है कि एद स्सक्राइश कि एद बैद अधि ऐस कि पढ़न शो लिट ओडस ईला क्विजंड़ को सब्सक्राइब को त्र HOLोरते पार्टिकल परल्इब दित्कान वृर्ट हब किस राइट कर इसके ब्योर था आपके जिरहां बॉस्टेटेब चैठाष बोद्धीकी और एक चुर बता रहूं है एंडर ब्राउनल मोशन बहुत इंपर्टेंच बताने वालाँ तो ध्यान समझें इसको ब्राउनल मोशन यह तीन फैक्टर्स ऐसे होते हैं जो इस कोईलेट को इस्टेडलाइज रखते हैं कोईलेट नहीं होने देखें ध्यान सुनें एक तो सुल एक एक जैसा चार्ड वान और ब्राउनल मोशन ब्राउनल मोशन वहना यानिके लगातार इदर दो करते रहना यह तीन फैक्टर्स जो होते हैं यह त्री फैक्टर्स थी फैक्टर्स पार्ट्स राइट इस्टेबलाइज कॉलेट को कोगलेट होने से बचाते हैं यह तीन अफेक्टर आपसे एक नमबर में कोशन पूछा भी जा सिता है कि ऐसे कौन से फेक्टर से हैं जो कोगलेट को इस्टिब्लाइज अरते हैं उसको कोगलेट नहीं होने देते और प्रिवेंट देर्कोगुलेशन और उसके कोगलेशन को रोखते हैं आपने पलावाद है क्योंकि इस्टेबल क्यों है क्योंकि एक तर्दिस पर्ज़न में इस पर्जिश के बचेंग सोलवेशन है तो कुल्ण पाटिकस अलग कैसे होगा क्योंकि इसके साथ जुड़ा है और लाइक चार्जिद हैं सब पर रिपल्सन होगा सबके बिटीमी रिपल्सन होगा इतो तर भाई कोगुलेट नहीं हो पाएंगी दूसरा ब्राउन मोशन भी काम कर रही है लगातार मुग कर रहें तो बैठ नहीं पारें सैटर नहीं हो पारें तीन फैक्तर दिवैसे कोगु करना पडेगा में ऑसको कि दूसरा चार्ज है उनको उन पर चसार पर इसको नुटलाond Original पती में जो कर गया नियूसरा चार्जclick करना पड़ियार तो क्या होगा पार्टिकल डिस्पर्जन विट्यम से अलग हो जाएंगे और नीचे स्ट्र हो जाएंगे तीसरा फेक्टर अपना से रिमोव हो जाएगा कौन सा ब्रावन मोशन बाला जैसी चार्ज हटेगा रिपल्सन खतम हो जाएगा और सोल विशन खतम होगा तो भी यह पार्टिकल कहा अब आपको ना तो रिपल्सन लग रहा हो उनके बिद्वी और ना ही कोई उनके बिद्वी कोई इंट्रक्शन है तो पार्टिकल नीचे बैट जाएगा उसका ब्रावन मोशन आटोमेटिक खतम जाएगा अब एक्ट्यली क्या है कि लायव फावी कोलेट्स का जो कोगलिश निकिक के स्तामाल नहीं करते हैं तो अब लेकिन अगर लायव फावी इक को जाएगा क्या हो डियोफावी कोज़ो करने के साथ साथ हमें सोल विसल को भी खतम करना पड़ेगा क्योंकि सोल विसल बरत कुछ ट्रॉंग वा अपना आप से खतम नहीं होगा उसको खतम करने के लिए हमें कुछ कैमिकल डालना पड़ेगा वो बताव का बात में लाइफ फुली कोलेट को कोवलेट कैसे करते हैं फिलहाल एक तरीका में तरा होको इलेक्रो फॉरेसिस के दोबहरा किसके दोबहरा इलेक्रो फार्ट इस पर आपने देखा है यहां efficient mercy करते हों कि में तो और पार पार्टिकल जो होते किशी एक त्रर मूग कर जाते हैं तो यहां पर जाकर क्या होगा और यहां पर जाकर क्या होगा और यहां पर द्वारा हमको चार्ज को न्यूटराइज कर सकते हैं दूसरा बॉइलिंग के द्वार कि अध्या करके उबाल का उबालने से क्या होगा जो आयंस की लिएर लेना यह वद्वारी जैसे टैंपरचर बढले बादने से क्या होगा जो ऐस उनकी किया नचिक बढले बढ़ जाती है कि मूवमेंट तेज होने लगती है मूवमेंट तेज होगी इससे हटकर अलग हो जाएंगी जैसे पर बाइपरेशन तब तरे लिए यह ऐसे बाइपरेट होगे आपकर जाएंगे जैसे आइंस हटे इसे अबार टेरा उलाइपने से कि प्रोलोंड करना प्रोलोंड कोडलोंड योट्यक्ट के दुवारा प्रोलोंड कर द्राइपने को घंड ळाइपन प्रोलॉंड टाइंug काफी लंबे टाइम तक करते रहो इलेक्ट्रोडाइलसिस क्या बता था बिर आपको कि आपने डायरेसिस कराया अंडर लेक्ट्र फिल्ड और इसको कब कराते हैं जब को लिड के अंदर हमारे पास में ऐसा हो जिसमें एलेक्ट्रोलाइट की इंप्यूर्टी तो आयंस की और यह आयंस है जो कॉल्डर पार्टिकल पर डिपोजिटिट है जिनकी वेले से कॉल्डर पर चार्ज है और फुछ आधर साइड में भी इस पर आयंस के लिए आयंस के लिए इंप्यूर्टी के काम कर रहे हैं लेकिन अगर आपने प्रोलंड इलेक्ट्रोडाइलसिस कर दि लंबे टाइम तक लेक्ट्रोडाइलसिस कर दिया तो यह आयंस है ना इंप्यूर्टी के रूप में यह तो निकलेंगे निकलेंगे जो कॉल्डर पार्टिकल पर आयंस के लिए हैं वह भी हटकर मेंबरेंग से बाहर हो जाएगी तो जैसे लिए रहते इए तो याद रखो कर अगर हमें प्रोलॉड कर दिया लंगे टाइम तर बुरेंड किर्ञेंगे नेकलेंगे मेंबरेंगे बाहर जो आयंस की लेए़ ले स्कॉन्वे तो भी रिम्म हो जाएगी प्रोलाउंड करने से लंबे टाइम तो करने से तो आपको कोगलिसम हो गाएगा कोगलिट कोगलिट को इतनी वासर में आ गई कोगलिशन हो जाएगा हुआ कोगो प्रोल्म हाता किसी को और देखो और करिक ओवर है और हमरे पास में हम नाधे इसको कि कॉगलिट करने के रीओर है कि आज़ने को तरीका तो तो एक फिस्ट मेथट है वाइडिशन औफ एलेक्ट्रोलाइट वाइडिशन ओफ एलेक्ट्रोलाइट एड करके वह एलेक्ट्रोलाइट क्या होता है यह इंपोनेंड मेथड है काफी कि एलेक्ट्रोलाइट होता है पंटेंड करता एन एंडे किसे को नेगीटिव पॉलेट हो जब मैं उसमें यह इलेक्ट्रोलाइट डालूंगा इसनल में पॉजिटिव ऑन्छेपिशन करेंगे सीधा जैसे मेरे पास में को पॉजिटीव कोलोड है कि बॉजीटिव कोलोड है मेरे पास कृणी थेक है तो यह पॉजितिव कोलोड में तो उसमें जैसे इसको नोट्राइज कर देगा और अगर मेरे पास कोई कि नेगेटिव पॉलिड है क्या है नेगेटिव पॉलिड है और मैंने आपका इसमें इलेक्ट्रोलाइज डाल दिया क्या करते है इसमें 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 अपने अपने इसाफ से आएगा और उसको पॉलिड कर जाएगा gamot क्या करते हैं में इलेक्ट्रोलाइट इसएंड़ जब ईलेक्ट्रोलाइट के लाता है तू ए चार्ष पॉल capitalism क्या होता है आप ऊपॉजिट्ली चार्ष पॉल्य है तो सितु कुण थे इसमें हम दो प्राइट कर देगा किसको कोड़ेट को अगर पोजिटिव कोड़ेट का नेगेटिव कोड़ेट करेगा और नेगेटिव कोड़ेट कर देगा अगे अगर बहुत इंपोटन रॉल है सीधा पॉपलिशन में इस्तोमाद रहता है आपके पास में मालूब गोल्ड सोल है नेगेटिव कोड़ेट होता है उसमें आपने बहुत एक की इलेक्ट्राइट का सोलूसन डाल दिया तो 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 ने रूप जाएगो आपने दिख़ो बिलेट निकल रहा हमारे सेविंग बनवाते हैं तो से में बिलेट देरा रेजर लगा लगा लेते हो तो आपका इस अच्छी डाला लगा अपने एसे ही जा हमारे जैसे लेम प्रेक्टिकल कर रहे हैं किसी वेसे हमारे उनी कट गई ब्लेट निकल रहा है तो क्या करें महीं कड़ी से को ब्लेट कराओ इसको केसे कराओगे आपको एक एक प्रॉड को गुलेट कर देती है तो प्रॉड है तो प्रॉड है तो किसी को मिटा देश को देखो एक चीज़ और भी यह समझ लो को इसमें आता है। जिसकर नाम है हारडी शूलजे रूल की यह ता है फिस से पॉफ संग्जिया है। तो इन्होंने बोला हारडी मुझे रूल क्या है。 इन्होंने बोला है, कि greater the valency of iron greater the valency of coagulating iron coagulating iron coagulating iron नदर एलेक्टरोलाइट का वो आयन जो coagulate कर रहा है को असको कहते है coagulating iron of electrolyte एलेक्टरोलाइट के coagulating iron की जतनी ज़्यादा वेलेंसी होगी more is its power to coagulate उसने ज़्यादा उसकी coagulate करने की पावर होगी जैसे मेरे पास पूर एक्जाम्टे देखो यह हमारा क्या था हार्ड़ी सुल्जरूर है कि electrolyte के coagulating iron की जतनी ज्यादा वेलेंसी होगी उसकी power coagulate करने की उतनी ही ज्यादा होगी किसको coagulate करने पावर होगी को यह उतनी तेज से पास में कि एक तो एने चील है और एक मेरे पास सोडियम सल्फेट है और एक मेरे पास में सोडियम फॉस्फेट है एने तरी पीफोर इस तीनों ही क्या है मारे पास sadece elektrolite कि है की सर्फ माल立ु को आधका है कि संद्द में चीद है हमारे और को ईए कि इन जदन हर ऐसी ऊठी पर अब मेरे पास में फॉजिटिव पॉजिटिव v neighboring c1 को अ any पास में पोजिटिव और राइड । और ओच अग और और अजillä इए हैं अब मैंने क्या किया stopped कि मेरे पास वित्जटिव पॉजिटिव और तीन मेरे पास एलेक्ट्रोलाएट है एक एक तो sodium chloride का, एक sodium sulfate का, एक sodium phosphate का, तीनों को मैंने एक एक करके डाला, पेले डाला मैंने NaCl, तो आपको बताए, NaCl में दो आइन होगे, एक तो होगा Na positive, एक होगा Cl negative, तो मैंने बताओ के NaCl का कौन सा आइन इस positive को अगुलेट करेगा, सिधी बात एनाइन करेगा, अब एनाइन कौन सा इसमें, Cl negative, इसकी मेरे NC है, माइनस वान, इसमें चार्ज की तरह माइनस वान है, अच्छा, दूसरा मैंने लिया sodium sulfate, दूसरा इलेक्रोलाइट, इसको मैंने डाला, इसको मैंने डाला, इसमें कौन सा आइन कोगुलेट करेगा, इसके अंदा, पोजिटिव को अगु बताओ, इन तीनों इलेक्रोलाइट में से सबसे ज्यादा पावर किसकी है कि वो पुजिटिव को तीजी से कौगुलेट करे, तो आप कहुगे, इन तीनों इलेक्रोलाइटों में, नेगिटिव आइन की जतनी ज्यादा वेलेंशी होगी, उसकी पावर जाद होगी कोगूलेट करनेटी, समझने आ गया? ये तो चीज़ है न? इसमें C-Liolet की पावर सबसे कम है, Sulphate की पावर सबसे जादा है, Phosphate की पावर सबसे जादा है, Phosphate की वेलेंशी माइनस त्री, सब्सक्राइब करने कि अगर मेरे पास क्यों पॉजिटिव कॉलेड है और मेरे पास में तीन डिफ्रेंट एन आएंस है तो इसमें अगर मेरे पास क्या है नेगटिव क्लोड है नेगटिव को फिर में तीन इलेक्ट्रोलाइट लिए एक तो लिए मैंने सोडियम क्लोराइट एक लेलियम मैनिसियम सल्फेट और एक लेलियम ने क्या एलमुनियम फॉस्फेट संब्सक्राइब और एक मैंने दोगों यहां पर ले सकता हो नहीं को और एक और भी है मेरे पास में आपर बताना समझ को चैसल को और यहां कि वहरां को प्रूसीज सब्सक्राइब होगी इसकी पावर उनुद में इसकी वावरी दोसरा ग्यांपल देखो मेरे पास मेरे पास में नेगेटिव को रेड़ है प्लोड कोगुलेट क्राइब्स हो प्लियुक्त आंग सुद्रुप इस और बने फोसफेटलें लीटेंट काइड करने लीए ए अफ मेलेशों सुप्सेटल क्राइत है अब सकते हैं आपको डिफरेंट एलेक्ट्रोलाइट दितेतेकश सबसे यह आपको आपको नेगेटिव पैen आपको डफरेंट इलक्टावलाइट देगा को बताओ कौन से करतिव इलक्टायथ है समया सेस्रेट कर सकते है नोड करो से म्ला जो है कुछू नेक्स्ट हैमारी मिधनी डापर्टी क्या है कवरती इसमें क्या हां इसमें तो कोलेट्स तो लेसर वेल्व फॉलिगेटिव प्रपर्टीज दिकोज साइज अफ कोलेटिव पाटिकल इस बिगर और नमबर पाटिकल इन यूरिट वोल्यूम इस लेसर जब ध्यान सुनों कोलेटिव प्रपर्टीज आपने पढ़े होंगी सोलूसन चेटर में डिपरेश आपने प्रपर्टीज परीट कि टुड़ के मिश्चर पढ़े हुआ है तो आपने देखा क्या थी है कि ऐसी प्रपरटीज मिश्चर की जो डिपेंड करती है नम्बर पार्तिकल्स पर नंबर आफ पार्टिकल्स पर डिपेंड करती है नेचर पर डिपेंड नहीं करती है यह नंबर आफ पार्टिकल्स यूनिट वॉल्यूम में जितने ज्यादा होंगे उतनी ज्यादा कॉलिगेटिव प्रपरटी की वैलू ज्यादा आती है और नंबर आफ पार्टिकल्स जितन साइज कहता चोटा स्मझ्ज मांगी जैसे एक साइज के डिया बहुत ज्यादा स्थोटे होते हैं और मैंने अग लिया इस सब्सक्राइब क्या होता है बहुत बड़ा होता है इसमें पार्टिकल की संख्याइब कम होगी क्योंकि सब्सक्राइब कि सब्सक्राइब करती है कि इस पर पार्टिकल्स पर जादे होंगे और पार्टिकल्स उन्यक्राइब क्योंकि होगे सब्सक्राइब अब होता क्या है कि जो कोलिट्स होते हैं उन में अगर हम कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी की वैलू निकाले डेपरेशन फ्रीजिंग पॉइंट एलेवेशन पॉइंट की वैलू कैलेट करें तो भाईया वैलू जो आती हो कम आती है कम सो करते हैं नौट करो इसे कि दो अन्यश्ट है हमारा लायोफिलिक कोलेट्स को कोगलिशन कैसे कैसे होता है कुछ तरीके बताए थे मैंने आपको जैसे बॉलिंग करके एलेक्ट्रलाइट एड़ करके एलेक्ट्रफॉर्सिस करके राइट और जी आपका अपोजिटली चार को मिलाकर राइट बहुत तरीके बताएथा मैंने आपको लायोफिलिक कोडिक कैसे करोगे राइट तो मैंने से एक और यूची तरीका ूसमें पताएब नीचे बैठेजागा सारा कोडлек informação लेकिन इस एक चीज और डालनी पड़ती है वह क्या चीज है कि शूटेबल सोल्वेंट है क्या है सब्सक्राइब होते हैं तो जब तक इंट्रेक्शन भी नहीं होगा चाहे आपने चार्ज को नूट्रलाइज कर दिया है तो तो एलक्त को दाले तो वह चार्ज को नूट्रलाइज करेगे और ब्सक्राइब और यह जैसे जितना ऐसे तो आप उत्सक्राइब करते हो कोई एंड्र नहीं होते हैं प्रोटेक्टिव क्या होते हैं इतना अनिष्टेवल होता है कि अगर आप लोग कुछ दिन के रिया आपको रख भी दिया नहीं तो वह अगर लाई फवी को लॉग टाम तक बचाना है तो उसमें हम एक प्रोटेक्टिव पोलेट डाल देते हैं तो जो क्या करेगा उस लाई फवी को प्रोटेक्टिव बचाएगा यानि को नहीं होने देगा और वो क्या लाई फवी कोलेट को प्रोटेक्ट कर सकते हैं अगर मुझे लाई फवी कोलेट को बचाना है तो उसमें हम लाई फवी कोलेट मिला है और लाई फवी कोलेट यहां पर क्या काम करेगा एक प्रोटेक्टिव कोलेट का काम करेगा किसका प्रोटेक्टिव कोलेट का काम करेग यहांपर जैसे को प्रटिकल है संब्दा Is और इसको कोवो लिशन से बचा लेंगी लो कि इसको ऀखर से बचाना है इसके चारफ लब लागा दो कर दो थियाे इसको बचा लेगा लिटेगा अखर दते हुआँ के साथ में कर लेंगे के साथ कि राइट इस्ट्रोंग इंट्रेक्शन कर लेंगे और अंद्रवान जो लाइव फॉलिटर पार्टिकल है यह वाला लाइव फॉबिक है यह उसको पॉबुलिशन से बचा रहेंगे शैटन नहीं हो नहीं आगया है नौट कर लो इसे कि देखो कि मिटाद इसको सारे को प्रणुमें है किसी को अब देखो में नेस्ट पर इमल्शन क्या है इमल्शन किसे गयते हैं हिसे हैं संब्सक्राइब माया देखो क्या समझा है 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 कि मैं संब्सक् talked होता है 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 यह लिक्वजण अपको चैनल स्मल्ण अपको यहान हो कुछ अधी बता एक बाता कमें आपको इमस सबस्सक्राइब एक liquid, liquid collider solution, is called immersion, यानि कि अगर dispersed phase और dispersion medium, dispersed phase और dispersion medium दोने ही अगर liquid state में हैं, किसमें हैं, ये dispersed phase बालो, और इसको मालो dispersion medium, इसे लिटिएपर ऐधिए अगर दोने लिक्विडर्श टेट्स में तो वह क्या खेलाएगा अब हमारे कई होते हैं है मिल्क क्रीमबटर है यह क्या होते हैं कि मुखिक होते हैं तो होते हैं मेरे प्राइर बितनुरे गते हुआ है तो होते हैं लाके व्याटर इंस कि जिसको हम केहें डशार ज़्शाहिए डबल ड्शाट virtues का यस कुल्या के योे सब का और और या संक्यार च्रडव या पानी क्या होता है यहां पर और वाटर इन ऑईल इमर्स जो चीज पहले आ रही हो न वह इस पर से जो बाद मारी वह इस पर सब्सक्राइब तो इस टाइब को लड़ है कि जिसमें पानी तो वह इस पर से और वह इस पर दो इस पर दो जैसे बटर इस बटर में क्या होता है पानी कम होता है और फैट की मात्रा ज्यादर होती है तो ज्यादर मात्रा मों डिस्पर्जर वीडियम होगा जो कम मात्रा मों डिस्पर्स कहीं होगा और हमारा एक होता है वाटर इमल्स को बuलते हैं ओ डॉलो टाइप इमल्स ग्याभी है संफल, अब इसर आपर क्या दिस्पर्सफीर है और pharmacy क्या डिसपर्जन मेडिया का है कि अब पान निसपर्द मेंदियम है घ्रकिक फैट कि मातर ज्रकिंद क्या होता है कम इसलों निए हुमिल्क क्या है है रही मैं इनुड कि संदु के सब्सक्राइब इन 1ा सथितर के इसमें हुआ और जो आप in Almelz 5 N बनाने का बना रहे हो यो दूडबलू टैप नटंट अब तो इमल्सन आप कैसे ही बना रहे हो तो इमल्सन बनाने का जो प्रोसेस है इमल्सिफाइब एजेंट मिलाकर बना रहे हैं इमल्साइब इमल्साइब चाह डब्लू टाइप इमल्साइब बना रहे हो तो आप जब जैसे आप ओडब्लू टाइप इमल्साइब बना रहे हो ओएल इंड वाटर ओडब्लू टाइप तो क्या करे लोगे आप एक तो लोग अगर मुझे वाटर इन आइल इमर्सन बनाना है तो इमर्सिफाइंग एजन्ट कौन से यूज करेंगे हम एक तो यूज कर सकते हैं लेंप बिला जिसको सूट कहते हैं धुआ जो होता कालोच जो होती है और यूज कर सकते हैं यह लंदी करवन चेन वाले यूज कर सकते हो और अगर आपको बनाना हो ओड़ टाइप इमर्सन तो इमर्सिफाइंग एजन्ट उज कर सकते हो प्रोटीन या गंस गॉंध जो होता है या सिंथेटिक सोप उनको यूज कर सकते हो सब्सक्राइब आ गया सब्सक्राइब करना मतलब उसका ओइल और वाटर अलग करना उसको कहते हैं अब तुमने देखा होगा डी इमर्सिफिकेशन जो करते हैं के तरह के से करते हैं यह तीन में लिखे हैं सेंत्रिक फीटिंग के दवारा आखिवारा हम डी मलोच कर सकते हैं जैसे आपने देखा हुआ वा दूध होता है मिल्क उसको हमें डी इमर्सिफाइड करना है मतलब उसकी ख्रला पानी को अलग सेंत्रिक करते हैं हो एक मसीन होती है आप देखाऊ होगा डेरी फारिंग में Uh, B, भी अर Mmm, धी हो गया है और धर ल मिल्क में आ तो क्या होता है उसकी फैट पर पानी अलग हो जाता है यह तो डिवलशी्शन हो गया मल्स hon टोट गयाым ब्रेक हो होगए अब किसी मिल्क तो क्या होता डी मलसिफिकेस हो जाता है उसकी ने फैट होती है आप देख तो ऊपर आ जाती है तो यह तो यह हमारे तरीके होते हैं हीटिंग के द्वारा भी हम ली मलसिफिकेसन कर सकते हैं कि दखो कुछ इंपर्टेंट टॉपिक्स है उनको डिसकस कर लेते हैं जैसे कोलेट्स एरांड अस यह तीनों ही पॉइंट वेरी मोस्ट इंपर्टेंट हैं यह और तीनों ही पॉइंट यह बोर्ड में आ चुके हैं इनके वारे में ख़ड़ा समझ दो जैसे पहला है इसकाई में आटी है वान इस होती हुई वह लाइट सीधा एट्मोस्थ्यव में एंटर करती है सक्पार्ण कोछे मैं चुछ को पार्टीकल्स होते हैं आपको बताते हैं के कास्पा से लाइट गुजड़ेगी यह उन से ठकराएगी तो लाइट इसकेटर हुने लगता रिक्राव होने लगता है राइट अब हमारे जब विजिवी लाइट विव्ग्यूर राइट उसकी इस्कैटर्रिम्होती है वाइल ऍो वाइले कम Filet Color नजर नाही है करो साके साथ अंधे यही हुआ ए तो हम को वाइलट निजर आनाा चाइक का लेकिन हमें वाइले कलर नहीं आता क्यूंकि उस का स्षाज को हमारे आखें के अधे सबसे करते हैं क्यूंकि तो हमारे यह झायर कर लेती है इस लिए हमको लगता है की पूरा इसका जो है कलर दिखता है तो यह किसका खेल सारा एरोसोल का एरोसोल नहीं स्काइटरिंग कर दी लाइट की जिसकी मैंसे हमारा इसका जो है वह बिलू दिखाई देने लिए यह पॉइंट है इसका नेफ्ट ब्लेड की कोगुलेटिंग होना अभी मेरे कुछ दिर मतश्य सब्सक्राइब अगर कहीं पर कॉज़ू और से खून निकल रहा है तो क्या करणा पड़ेगा हमें एलेक्ट्र लाइट अपलाई करना पड़ेगा राइट क्या करने पड़ेगा या फैरक्लोराइड कोई भी एलेक्ट्रोलाइड अगर आप कट पर एप्लाइड करोगे तो फैरकुलाइड जो हुँगे वह एक काम करेंगे किसकी काम करेंगे और यह त्रहिए यह नहीं यहिए आप शुच होग को जाए ऑफार से होगे यह किले का होता है इसका मिट्टी का और अक्सर कहां बनता यह समद्र और महासागर जो होते हो इसमें अक्सर डेल्टा बन जाते हैं उंचे-उंचे टीले बन जाते हैं मिट्टी के इसका समझने पूरा प्रोसेस जैसे मालों आपके पास में समंद्र का पानी है या फिर महासागरों का वाटर है आपको पताया कि जो सी और वाटर होते हैं उसके अंदर बहुत सारे टो जब एक रिबर का पानी रीवर वाटर हिए जिसके अंदर गंडर होती है कले कैसी मिटी जो होती है सुआ जरनी बाइटर डिकर पानी पहले विश्ट्रे से तो जब समंदु के समंदु के समंदु के पानी को महासेग्य को टच करता है मिटिंग पर यहां पर टॉट करता है जैसे टॉट करेगा राइट रिवर बाइटर के अंदर जो किले होती है वह तरंत ही हाँ पर कोगुलेट होने लगती है और काफी उचाहिता की पहुंचाती है और यह डेल्टा का रूप ले लेती है तो हमारे समंदर में अक्सार डेल्टा बन जाते हैं को हम कहते हैं कि उच्छे पठार बन जाते हैं मिट्टी के वह डेल्टा आज होते हैं जेख लेकर आइसे